हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है wegarhwali की एक अन्य वीडियो में। और यहाँ हम बात करेंगे उत्तराखंड का जो आगामी एग्ज़ाम आने वाला है कनिष्ठ सहायक, आशुलिपिक और वैयक्तिक सहायक का, उसका 2019 का जो पेपर है उसे सॉल्व करेंगे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आप सबके लिए जिनका भी 31 अक्टूबर को पेपर होने वाला है। तो आप लोग उम्मीद करते हैं तैयारी अच्छी होगी। तो आप क्वेश्चंस यहाँ सामने हैं, आप देखेंगे हम इन सब क्वेश्चंस क्वेश्चंस को और आप भी अपने आंसर चेक कीजिएगा कितना सही होते हैं। तो शुरुआत करते हैं इस पूरे एक सौ चालीस इसके अंदर क्वेश्चन है जिसके अंदर आपको उत्तराखंड मिलेगा, हिंदी मिलेगी, थोड़ा-थोड़ा रीजनिंग मिलेगी और थोड़ा आपका जीएस होगा। तो ये पूरा एक सॉल्व कंप्लीट पैकेज है जिसे हम यहाँ सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन है, देखिए वृक्क का तद्भव क्या है। तो वृक्क का तद्भव क्या है? तद्भव यानी जो शब्द संस्कृत से हिंदी में बन के आते हैं उन्हें कहते हैं तद्भव। तो वृक्ष का जो, वृक्क का जो तद्भव होगा वो भंवर भी नहीं है, ठीक है। ये भंवर मतलब अली है जो आपका भौरा भी कहते हैं इसे। तो भगत, भगत नहीं है, भादों भी नहीं है, भादों एक आपका ऋतु में शामिल है। तो भेड़िया इसका सही आंसर होगा। आप एलिमिनेशन मेथड के से इस सारे को अगर हल करेंगे तब भी आपको ये सही आंसर मिल जाएगा। अगर आपको ये आंसर आता है वृक्क का तद्भव तो ये आपका भेड़िया होगा। तो वृक्क का तद्भव होगा भेड़िया, ठीक है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर कि दूसरा क्वेश्चन है कि विकल्पों में से उपसर्ग रहित शब्द कौन है। तो इन विकल्पों में उपसर्ग रहित शब्द कौन है? विज्ञान, अधिवक्ता, प्राचार्य या छात्र। उद्भव सॉरी उपसर्ग रहित कह रहा है, ठीक है। तो विज्ञान में वी उपसर्ग है, ज्ञान के आगे जो लगता है वो उपसर्ग है, ठीक है। अधिवक्ता में वक्ता के आगे अधि लगा है तो उपसर्ग आपका अधि हो गया। प्राचार्य में आपका प्र, क्योंकि प्राचार्य होता है तो आपका प उपसर्ग लगा है। और छात्र में आपका कोई भी उपसर्ग नहीं है क्योंकि छात्र एक कंप्लीट शब्द है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो होगा डी, छात्र। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, अचकचाया का अर्थ है। अचकचाया, अचकचाया का अर्थ होता है नाराज होना, खा जाना, घाव करना या चौंक उठना। तो अचकचा जाना, आपने सुना भी होगा, अचकचा गया मतलब चौंक उठना, ना कि ये सारे नाराज होना, खा जाना, घाव करना, ये सारे आंसर इनके गलत हैं। चौंक उठना इसका सही आंसर है। आगे चलते हैं, निम्न में स्त्रीलिंग शब्द क्या है।
स्त्रीलिंग शब्द पूछे गए हैं संविधान में प्रवेश, परिवहन या गवेषणा। तो परिवहन जो है वो आपका पुल्लिंग शब्द है। प्रवेश कीजिए, ठीक है, ये प्रवेश भी आपका स्त्रीलिंग शब्द नहीं है, ठीक है, प्रवेश करना, ठीक है। और और आप संविधान, तो संविधान क्या है आपका, ये भी आपका स्त्रीलिंग शब्द नहीं है, स्त्रीलिंग शब्द आपका है गवेषणा, ठीक है, संविधान आपका एक पुल्लिंग शब्द है। आगे चलते हैं कि वह इतना कमज़ोर है कि चल भी नहीं सकता, मैं कि चल भी नहीं सकता है, मैं कौन सा आ, है, क्या है, चल भी नहीं सकता क्या है, विशेषण उपवाक्य है, संज्ञा उपवाक्य है, क्रिया क्रिया विशेषण उपवाक्य है या सरल उपवाक्य है। तो यहाँ पर देखिए वो इतना कमजोर है कि चल भी नहीं सकता, यहाँ पर की भी आ रखा है, ठीक है। तो यहाँ यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ क्रिया विशेषण उपवाक्य है, ये क्यों है, क्योंकि इतना कमजोर है वो, क्योंकि वो चल भी नहीं पा रहा है। तो यहाँ पर ये क्या है आपका सही आंसर होगा सी, क्रिया विशेषण। आगे चलते हैं छठवें क्वेश्चन की ओर। उर्दू शब्द क्या है, सॉरी उर्दू शब्द है, अरबी भाषा है, तुर्की भाषा है, फारसी भाषा है या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपको पता है उर्दी उर्दू जो भाषा है वो ज़्यादातर कहाँ से आई थी, तुर्क से आई थी, क्योंकि हमारे जो मुग़ल हैं जितने भी ये सब तुर्की थे, ठीक है। एंसेस्टर जितने भी हमारे आ, आ, अभी तक आ, हिंदुस्तान पर मुसलमानों ने राज किया वो तुर्की मुसलमान थे, वहाँ से थे। तो ये अरबी भाषा का शब्द नहीं है उर्दू, उर्दू एक तुर्की भाषा का शब्द है। आगे चलते हैं, एंकर बाइट क्या है। अगर आप लोग मासकॉम में पढ़ाए हो यानी पत्रकारिता जानते हो तो आपको पता होगा कि एंकर बाइट क्या है, ठीक है। एंकर द्वारा मुख्य समाचार पढ़ना ये नहीं है, क्योंकि एंकर बाइट में एंकर मुख्य समाचार नहीं पढ़ता है। एंकर द्वारा किसी समाचार की पुष्टि हेतु वीडियो या कथन दिखाने को एंकर बाइट कहते हैं। तो बी इसका सही आंसर है। नीचे वाले क्वेश्चन की ओर नहीं जाते हैं कि एंकर द्वारा विस्तृत समाचार दिखाने को नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं। एंकर जब क्या करता है, किसी समाचार की पुष्टि, किसी समाचार कह रहा है और उसकी पुष्टि करने के लिए अपने जो साथी जर्नलिस्ट हैं यानी जो संवाददाता हैं उनसे पुष्टि करने के लिए वो वीडियो क्लिप चलाता है तो उसे कहते हैं एंकर बाइट, ठीक है।
अब सात क्वेश्चन हो गए, आठवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि निम्न विकल्पों में से ध्वन्यार्थक शब्द क्या है? तात्पर्य, अश्व, अदृश्य या छमछम। ध्वन्यार्थक शब्द का मतलब होता है वे शब्द जिनमें ध्वनि का अर्थ उत्पन्न हो रहा है, ठीक है, जिसमें ध्वनि जैसा कुछ लग रहा है, तो इसमें ध्वनि ध्वन्यार्थक शब्द कौन सा होगा? छमछम, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर देखते हैं, वे रिश्ता बनाते थे तो तोड़ते नहीं थे। इस वाक्य में तो शब्द क्या है? तो इस वाक्य में तो जो है वो समुच्चय बोधक शब्द है। क्यों है? क्योंकि इसमें ये तो दो वाक्यों को जोड़ने का कार्य कर रहा है। वे रिश्ते वे रिश्ते बनाता थे तो तोड़ते नहीं थे, ठीक है। आगे चलते हैं कि राजभाषा अधिनियम अस्तित्व में कब आया। देखो राजभाषा जो अधिनियम है, राजभाषा, ठीक है, जो हमारे आ, आ, क्या कहते हैं आपके कार्यालयों में चलती है राजभाषा, ठीक है, तो वो राजभाषा अधिनियम आया था आपका डी क्वेश्चन इसका सही आंसर है वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ में, ठीक है। 1914 में नहीं आया, 1947 में भी नहीं आया, तो इन सबको कट करते चलें। अब उन्नीस सौ तिरपन में भी राजभाषा अधिनियम नहीं आया, सीधे आया था आपका उन्नीस सौ तिरसठ में। ग्यारहवें क्वेश्चन को देखते हैं कि निम्न विकल्पों में से अकर्मक क्रिया क्या है? पढ़ना, लिखना, खाना या हंसना। तो अकर्मक क्रिया इन सब में क्या होगी? आपका हंसना एक अकर्मक क्रिया है, ठीक है, आ, क्योंकि यहाँ पर खाने की क्रिया हो रही है, लिखने की भी हो रही है, पढ़ने की हो रही है, लेकिन हंसना क्या है? ये आपके अकर्मक है, इसके साथ कर्म नहीं आता है, ठीक है। वो हंस रहा है, वो खाना खा रहा है, ऐसा बोलते हैं, वो खाना खा रहा है, वो लिखने बैठा है, ठीक है, पढ़ना, ठीक है। तो अब अगले उस पर चलते हैं क्वेश्चन पर बारह। निम्नलिखित में से उभयलिंगी शब्द नहीं है, प्रधानमंत्री, मंत्री, डॉक्टर या दही। अब ये आंसर तो बहुत ही सरल है, सभी को पता होगा कि उभयलिंगी शब्द कौन सा नहीं है। इसमें दही एक उभयलिंगी शब्द नहीं है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं कि तेरहवां क्वेश्चन जो है आपका, पवन शब्द में संधि है, पवन शब्द में कौन सी संधि है? पवन, ठीक है, पवन शब्द में कौन सी संधि है? गुण संधि, अयादि संधि, वृद्धि संधि या व्यंजन संधि। तो आपके पवन शब्द शब्द में जो संधि है आपकी गुण संधि नहीं होगी, व्यंजन संधि भी आपकी नहीं है, वृद्धि संधि भी नहीं है। वृद्धि संधि तो मात्राओं पे लगती है, ओ पे, ठीक है, एक ही मात्राओं पे। और अयादि संधि है, वन आ रहा है तो अयादि संधि इसमें होगी। तेरह का सी इसका सही आंसर है, ठीक है।
हिंदी का काफ़ी अच्छा पोर्शन बन के आता है, तो आप इसे एक बार देख लीजिएगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं कि शब्द में प्रयुक्त वर्णों की सही क्रमिकता को कहते हैं। तो क्या कहते हैं? सही क्रमिकता को क्या कहते हैं? प्रयुक्त वर्णों को क्रमबद्धता, व्यवस्थता, शुद्धता या वर्तनी। तो इसका जो सही आंसर है वो है डी, यानी वर्तनी। ठीक है, सही आंसर आपका डी। प्रयुक्त वर्णों की सही क्रमिकता को कहते हैं क्या? वर्तनी। उत्तराखंड में एपण संबंधित है। एपण किससे संबंधित है? इसका आंसर सभी को पता होगा। भित्ति चित्रण नहीं, धरातल चित्रण हाँ, मेहंदी कला से नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका पंद्रहवां का बी सही आंसर है। सोलहवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि निम्न में से कौन सा एक सुपर कंप्यूटर नहीं है? तो देखिए परम पता है हमें सुपर कंप्यूटर है, साइबर 205 ये भी पता है एक सुपर कंप्यूटर है, फ्लॉक फिफ्टीन जो है ये हमें नहीं पता, लेकिन क्रे थ्री जो है ये आपका सुपर कंप्यूटर है। तो इसमें जो गलत आंसर होगा वो है डी, यानी हमारा जो सही आंसर है वो है डी, यानी सुपर कंप्यूटर फ्लॉक फिफ्टीन नहीं है। सोलहवें का डी आंसर सही है। सत्रहवें की ओर चलते हैं कि निम्न में से किस किले को फोर्ट मोयरा कहते हैं। अब देखिए मैं आपको चंद वंश की सीरीज बताई है, इसके अलावा सुबह के जी के सीरीज मैं आपको लेके चलता हूँ। तो ये सारे जितने भी चीज़ें हैं मैंने आपको बताया। उत्तराखंड का ये क्वेश्चन है कि किस किले को फोर्ट मोयरा कहते हैं। क्या वो लाल मंडी किला है, खगमरा किला है, मल्ला महल है या राजबुंगा है? तो देखिए खगमरा किला जो है वो भीष्मचंद ने बनाया था आपके, राजबुंगा किला ये आपके सोमचंद ने बनाया था, मल्ला महल है ये आपके आ, कल्याण चंद्र ने बनाया था, और लाल मंडी जो किला है ये भी आपके कल्याण चंद ने बनाया था। लेकिन इनमें से फोर्ट मोयरा जो है वो कहते हैं आपके ए, सत्रह का ए, यानी आपके आ, लाल मंडी जो किला है उसी को आपको फोर्ट मोयरा कहते हैं। ठीक है, लाल मंडी किले को जिसे बनाया था किसने? कल्याण चंद ने। ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए 2019 का ये क्वेश्चन पेपर है, तो ये 2018 का ये क्वेश्चन पूछा गया है कि इंडियन प्रीमियर लीग इलेवन, ठीक है, ग्यारहवीं लीग में कौन सी विजेता टीम थी? तो अगर आप सब क्रिकेटर के फ़ैन हैं तो सबको ये आंसर पता होगा। देखिए ग्यारहवां लीग किसने जीता था 2018 में, तो वो राजस्थान रॉयल्स नहीं था, चेन्नई सुपर किंग्स था। और हाल ही में 2021 में भी कौन जीता आपके? चेन्नई सुपर किंग्स। तो आपको ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। आगे चलते हैं उन्नीसवें क्वेश्चन की ओर कि कुमाऊं में राजकर के अतिरिक्त सयानों व थोकदारों को दिया जाने वाले कर कहलाता था क्या? अब देखिए ये सारे के सारे जो हैं ये आपके कर हैं, दस्तूर भी है, पुंगारी भी है, सलामी भी है। लेकिन जो सयानों से कर लिया जाता था ठीक है, उसमें से कर लिया जाता था आपके दस्तूर, ठीक है, ये दस्तूर लिए जाते थे। सलामी कर तो आपके आ, जो है युद्ध में इनमें दिया जाता। पुंगारी का जो कर है आपके गोरखाओं के शासनकाल के दौरान लिया जाता था। तो दस्तूर जो कर है वो आपके सयानों और थोकदारों से लिया जाने वाला कर था दस्तूर, ठीक है। अगले क्वेश्चन को चलते हैं। बीसवां क्वेश्चन है कि भारत में पुरातत्व विभाग की स्थापना किसने की थी? तो भारत में जो पुरातत्व विभाग की स्थापना की थी उसका विकल्प देख लीजिए, लॉर्ड डलहौजी ने, लॉर्ड कर्जन ने, लॉर्ड हेस्टिंग्स ने या लॉर्ड नॉर्थब्रुक ने। तो इनमें से डलहौजी ने तो नहीं की थी, ठीक है, लॉर्ड हेस्टिंग्स ने भी नहीं की थी, लॉर्ड नॉर्थब्रुक तो आ, कहीं पुरातत्व विभाग से इनका संबंध ही नहीं रहा, तो लॉर्ड कर्जन इनका सही आंसर है। और 1904 में इन्होंने ये पुरातत्व विभाग की स्थापना की थी कोलकाता में, और वर्तमान में ये कहाँ स्थित है ये आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। लॉर्ड कर्जन ने 1905 में कर्जन ने ही बंगाल का विभाजन किया था, तो इस हिसाब से आप इसे याद कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन को देखते हैं कि गढ़वाल के किस शासक ने अपने नाम के साथ शाह उपाधि धारण की थी, और ये बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है जो हर बार क्वेश्चन आपके पेपर में बन के आता है। तो इसका सही आंसर है आपका बलभद्र शाह। मानसा नहीं था, ठीक है, श्याम शाह भी नहीं था, महपति शाह भी नहीं था, तो आपके बलभद्र शाह थे जिन्हें शाह की उपाधि दी गई थी, ठीक है। इक्कीस क्वेश्चन हो गए हैं, अब बाईसवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देश की पहली स्वर्ण राजधानी ट्रेन की शुरुआत हुई। अब देखिए ये उस समय का जो है करंट अफेयर रहा होगा, 2019 का है पेपर है, तो 2018 का या 17 का ये करंट जो रहा होगा। तो इसका जो सही आंसर है आपका देश की पहली स्वर्ण राजधानी ट्रेन है वो आपकी चली थी बीस जनवरी 2016, नहीं, आ, स्वर्ण राजधानी जो ट्रेन है वो क्या है? असल में स्वर्ण राजधानी ट्रेन एक स्वच्छ ट्रेन है, तो स्वच्छता का जो अभियान चलाया गया उसके बाद ही स्वर्ण राजधानी ट्रेनें शुरुआत हुई है। तो देखिए 2016 में तो इसका आंसर नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि 20 जनवरी 2016 और 30 जनवरी 2016 नहीं है, और 29 जनवरी 2017 और 29 नवंबर 2017, तो इसका सही आंसर है डी 29 नवंबर 2017। ये करंट अफेयर्स था उस समय का, ये मैं आपको बता रहा हूँ। स्वर्ण राजधानी ट्रेन, हालांकि ये पूछा नहीं जाएगा लेकिन फिर भी आप ध्यान में दीजिएगा कि 2017 में स्वर्ण राजधानी जो ट्रेन थी वो चली थी, और इसमें जो डिब्बे लगाए गए थे वो स्वच्छता प्रतीक थे, यानी उनको पूरा एक क्या कहते हैं उन्हें साफ सफाई की ज़्यादा व्यवस्थाएं उसके अंदर थी। तेईसवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उत्तराखंड में ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन कब हुआ? तो देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी का जो आगमन था आपके कब हुआ था? जब गोरखाओं पर आक्रमण हुआ। और सच अगर साफ साफ कहें तो गोरखाओं का को जब यहाँ से खदेड़ा गया तब तो कंपनी यहाँ स्थापित हुई। तो आगमन इसे कहेंगे 1815 में आगमन हुआ था। हालांकि आगमन पहले हो गया था जब युद्ध हुआ था, 1814 से युद्ध हुआ था और 1815 में जब सगोली की संधि हुई, सिगोली की संधि, तब यहाँ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी 1815 में आई। ठीक है, अगले क्वेश्चन को चलते हैं। चौबीसवां एक क्वेश्चन है कि एक लिफ्ट की क्षमता 12 वयस्क या 20 बच्चों की है, और ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, आप इसे देख लीजिएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि पच्चीसवां एक क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में योजना आयोग द्वारा मंजूरी दिए जाने के समय टिहरी बांध परियोजना की अनुमानित विद्युत विद्युत उत्पादन क्षमता कितनी थी? देखिए, टिहरी बांध जब उन्नीस सौ बहत्तर में इसे मंजूरी दी गई, ठीक है, तो उस समय ये एक बहुउद्देशीय जो परियोजना थी, इसकी जो उत्पादन हुआ होने का जो संभावना बताई गई थी टिहरी बांध की बिजली की, तो बताई गई थी आपके 600 मेगावाट, लेकिन वर्तमान में यह 1000 मेगावाट बिजली उत्पादन कर रहा है और इसने टोटल करने आपके 2400 मेगावाट बिजली उत्पादन, तो इसे आप ध्यान में रखिएगा। छब्बीसवें क्वेश्चन को देखते हैं, राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्य जो निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति करता है आपका मुख्यमंत्री नहीं करता है, प्रधानमंत्री नहीं करता है, नियुक्ति जो है आपके राष्ट्रपति या राज्यपाल में से एक करता है। तो राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति आपका करता है राज्यपाल, तो ए इसका सही आंसर है। ठीक है, 26 का ए। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, सत्ताईसवां क्वेश्चन है, वर्ष 1986 में वृक्ष मित्र पुरस्कार किसे दिया गया? तो वर्ष 1986 का वृक्ष मित्र पुरस्कार जो दिया गया आपके दिया गोरा देवी को। ठीक है, तो इसका ए इसका सही आंसर है। चंडी प्रसाद भट्ट नहीं है, इंद्रमणि बडोनी भी नहीं है, इसका तो कोई लेना देना ही नहीं था वृक्ष मित्र से, तो और उपरोक्त में से कोई नहीं, तो इसका है सही आंसर उन्नीस सौ छियासी। ये मैंने आपको सुबह की जो वीडियोस कराता हूँ उसके अंदर भी उपलब्ध हैं सारी जानकारियाँ, तो आप जाकर देखिए कृपया। आगे चलते हैं अट्ठाईसवें क्वेश्चन की ओर। जोहान्सबर्ग में सतत विकास सम्मेलन किस वर्ष हुआ? वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे, बी वर्ष 2002 में, सी वर्ष 2003 में या वर्ष 2004 में? तो देखिए जोहान्सबर्ग में हुआ था सतत विकास सम्मेलन, ठीक है, यूएनडीपी। तो इसका जो सम्मेलन हुआ था वो वो हुआ था आपके 2002 में, ठीक है, जोहान्सबर्ग में। ये वैसे काफ़ी टिपिकल क्वेश्चन है, पूछा जाता नहीं है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा डीप पूछ गया है।
अगर आप पीसीएस UKPCS की तैयारी करते हैं या यू ये कहें एसएससी सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं तो तब जाके आपको ये आंसर पता होगा, नहीं तो नहीं। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अट्ठाईस उनतीसवां क्वेश्चन है कि दुर्गापुर इस्पात संयंत्र किस देश के लिए सहयोग से स्थापित किया गया? तो ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है, दुर्गापुर इस्पात संयंत्र, और कई बार ये पिछले पेपर में बनकर आया था। तो इसके ऑप्शन देख लीजिए, जर्मनी, सोवियत संघ, ग्रेट ब्रिटेन या संयुक्त राज्य अमेरिका। तो देखिए आधातर जो लोग होंगे वो कहेंगे आपके सोवियत संघ, लेकिन सोवियत संघ नहीं है। सोवियत संघ ने आपके टिहरी का जो है बांध है उसको बनाने में मदद की थी, लेकिन ये दुर्गापुर इस्पात संयंत्र है उसको आपके ग्रेट ब्रिटेन की मदद से बनाया गया था। ठीक है, उनतीसवां का सी जो है आंसर आपका सही है। तीसवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि बीसवीं सदी में उत्तराखंड शैली के चित्रों की खोज किसने की थी? तो इसके उत्तराखंड शैली के चित्रों की खोज जब भी आए, चाहे वो बीसवीं सदी हो कुछ हो, ये हमने देखना ही नहीं है, सीधे सीधे घूम के चले जाना है किस पर, बैरिस्टर मुकुंदी लाल पर। तो आपका जो ये आंसर है वो है आपका डी। ठीक है, मौलाराम की चित्रों को इन्होंने विदेशों में उजागर किया, विदेश यानी विश्व के समक्ष रखा था। ठीक है, औरंगजेब की मृत्यु इकतीसवां क्वेश्चन को देख लीजिए आप, औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी? तो ये भी देखिए कैसा क्वेश्चन बनकर आया है, औरंगजेब की मृत्यु हुई थी, ये यूके ट्रिपल एस सी है, कुछ भी पूछ सकता है। तो औरंगजेब की मृत्यु जो हुई थी सत्रह सौ में तो नहीं हुई थी, मुझे लग रहा है सत्रह सौ सात इसका सही आंसर है, सत्रह सौ पाँच भी नहीं है, सत्रह सौ तीन नहीं, क्योंकि सत्रह सौ सात मुझे कुछ जाना पहचाना लग रहा है। तो औरंगजेब की मृत्यु हुई थी आपकी सत्रह सौ सात, आप एक बार इसे चेक कर लीजिएगा। इकतीसवां ये क्वेश्चन है, एक बार इसे देख दीजिएगा। ठीक है, अब चलते हैं बत्तीसवें क्वेश्चन पर, वैसे सही होगा इकतीस का डी। बत्तीसवें क्वेश्चन की ओर देखते हैं कि उत्तरकाशी के शक्ति त्रिशूल में दो स्थानों पर कौन-कौन सी लिपि में लिखा गया है। अब देखिए उत्तरकाशी में है आपके शक्तिपीठ, सॉरी शक्ति त्रिशूल, और एक त्रिशूल जो है आपके गोपेश्वर में भी है, गोपीनाथ मंदिर में। अगर वहाँ कहते तो आप कहते वहाँ खरोष्टी लिपि में लिखा है, लेकिन उत्तरकाशी के जो शक्ति त्रिशूल है उसमें ना देवनागरी लिपि में लिखा है, ना खरोष्टी लिपि में लिखा है, ना पाली लिपि में, वो लिखा है आपके शंख लिपि में। तो इसका जो बत्तीस का है सही आंसर हो जाएगा आपका सी, सी इसका सही आंसर है। ठीक है, आ, इसको बदल लेते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका आ, वो है आपका शंखलिपि में सी इसका सही आंसर है। ठीक है, आगे देखो तैंतीसवां क्वेश्चन है कि मैं पूर्व की ओर हूँ, घड़ी की सुइयां घूमने में सौ, तो ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है, ये आप देख लीजिएगा। चौंतीसवें क्वेश्चन की ओर देखिए कि आ, कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग है, कौन सा जो राष्ट्रीय राजमार्ग है वो हरिद्वार को बद्रीनाथ से जोड़ता है। तो यहाँ देखिए एन एच अट्ठावन, N H seventy two, N H seventy four, N H eighty seven. तो अब जो है वो राज्य मार्गों के नाम बदल दिए गए हैं। मैं कुछ दिनों में ये सारी अपडेट आपको दे दूंगा। तो उस समय का जो राष्ट्रीय राजमार्ग था वो एक ही था, एन एच फिफ्टी एट। तो इसका जो चौंतीस का ए आंसर है वो आपका सही है। अब एन एच एक्टिवेट जो अट्ठावन है, एन एच जीरो सात हो चुका है शायद, तो इसकी जो सारी डिटेल वीडियो है वो आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। पैंतीसवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि निम्न में से वर्ष 2017 के लिए सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार पुरस्कार किसे दिया गया। ये भी उस समय का करंट अफेयर्स का जो करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, तो इसे छोड़ लेते हैं पैंतीसवें क्वेश्चन को। 2017 का क्यों पूछ देखें हम, अब तो 2021 हो गया है। ठीक है, आगे चलते हैं छत्तीसवें क्वेश्चन पर। विरही गंगा किस नदी जल प्रवाह क्षेत्र में आती है? तो विरही गंगा है, ठीक है, विरही गंगा, ध्यान से दिमाग में जोड़ दीजिए। और यहाँ ऑप्शन की ओर चलते हैं। यमुना ठोस, यमुना विरही गंगा से कोई संबंध नहीं है। ठीक है, आपका यमुना भागीरथी जल प्रवाह, सॉरी भागीरथी और अलकनंदा जल प्रवाह, भागीरथी से तो विरही गंगा का संबंध नहीं है लेकिन अलकनंदा से है। और यहाँ कहा है कि भागीरथी और अलकनंदा जल प्रवाह यानी जहाँ दोनों का मिलन होता है देवप्रयाग, तो ये आपका उत्तर सही हो सकता है। यमुना और भागीरथी, देखिए भागीरथी से मैंने कहा आपका विरही गंगा को कोई लेना देना नहीं है, यमुना से तो उसका लेना देना था ही नहीं, तो इसे इसी क्वेश्चन भी आपका अगर हम एलिमिनेट कर दें। और डी को देखिए कि काली जल प्रवाह, तो काली तो बहुत दूर हो गई, वहाँ तो विरही गंगा का कोई संबंध ही नहीं है। तो अगर हम एलिमिनेशन मेथड से देखें तब भी आपका बी आंसर सही है, और वैसे भी देखें तो आप भागीरथी अलकनंदा से विरही गंगा का जो जल प्रवाह है वो सीधे आपका बी जो आंसर है वो एकदम आपका सही हो जाएगा। तो सीधे सीधे आपने टिक करना है बी पर। आगे देखिए सैंतीसवां क्वेश्चन है, मीराबाई चानू किस खेल से संबंधित है? और हाल ही में देखिए 2021 दो हज़ार बीस टोक्यो टोक्यो ओलंपिक सॉरी, उसमें ये इन्होंने मेडल जीत के आए हैं भारत के लिए। भारोत्तोलन से संबंध है इनका। तो सीधे सीधे मीराबाई चानू के लिए आप डी पर तो डी पर सही कीजिए। और ना इसका क्रिकेट, ना कुश्ती, ना बैडमिंटन, सीधे भारोत्तोलन। और मीराबाई चानू किस राज्य से इनका संबंध है ये आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है, किस राज्य से संबंध है मीराबाई चानू का, बन के आ सकता है एक क्वेश्चन। आगे चलते हैं कि पेशावर कांड के नायक वीर चंद्र सिंह गढ़वाली ने निहत्थे भारतीय पठानों पर गोली चलाने से मना कर दिया था। तो देखिए हम सब जानते हैं कि पेशावर कांड की घटना, जब वीर चंद्र सिंह गढ़वाली ने कहा था कि मैं इन निहत्थे खान अब्दुल गफ्फार खां जा रहे थे, एक पैदल मार्च कर रहे थे और अंग्रेज़ों ने सेना बुलाकर वीर चंद्र सिंह गढ़वाली को कहा था कि भैया इन पे गोलियां मारो, तो उन्होंने कहा नहीं हम गोली नहीं मार सकते। तो ये घटना कब की है? ये आपके घटना है तेरह मार्च उन्नीस सौ तेरह अप्रैल उन्नीस सौ तीस। दूसरा ऑप्शन देखिए तेरह मार्च उन्नीस सौ तीस, तेईस मार्च उन्नीस सौ तीस या तेईस अप्रैल उन्नीस सौ तीस। तो ये देखिए सारे जो आंसर हैं आपके उन्नीस सौ तीस ही दिया गया है, सिर्फ डेट अलग है, अप्रैल है और मार्च है, डेट भी अलग नहीं है, काफ़ी हद तक सेम है। तो अगर आपको ये याद नहीं है तो आपको काफ़ी दिक्कत होगी, ठीक है। तो मैं इसका सही जो बताऊं आपको, जो आंसर होगा वो आपको 1930 में देख के आना है। कैसे में? क्योंकि 1930 में ये सबको पता है कि कब हुई थी घटना, 1930। अब अब वो क्या था, मार्च था या अप्रैल था? तो आपने जो मार्च है ना, तो 23 का जो 3 है, तो जनवरी फरवरी मार्च, ये 3 को प्लस फोर वन में जोड़ो, तो मतलब ये मार्च नहीं था, तो क्या था, तीन, थ्री प्लस वन क्या हो गया आपका, फोर। तो अब अपनी उंगली पे गिनो, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, तो ये क्या था आपका महीना, अप्रैल था। अब यहाँ 2 अप्रैल दिए हैं कि ये 13 अप्रैल होगा या 23 अप्रैल होगा, तो मैं इसमें भी आपके कन्फ्यूजन ऐसे होगा दूर कि जो डेट होगी आपकी वो आपके आ, जो ये आपका सॉरी तीन का तीन रहेगा, ठीक है, और वन थ्री में से घटाकर आप ये दो निकाल सकते हैं, तो आंसर आपका हो जाएगा तेईस। हालांकि मैंने ऐसे याद किया है, आप कैसे इसे याद करते हैं ये आप आ, अपनी शॉर्ट ट्रिक्स बता बना सकते हैं। अड़तीसवें का डी सही आंसर है, ठीक है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, एशियाई खेल 2022 की मेजबानी किस राष्ट्र के द्वारा की जाएगी?
और ये है इस समय का जो है ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है। 2022 का जो एशियाई खेल है, 2022 की मेज़बानी कौन कर रहा है, और ये हालांकि 2019 में पूछा गया है, लेकिन इस समय के लिए भी ये इम्पोर्टेंट, काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है ये क्वेश्चन, क्योंकि इस समय जो एशियाई खेल की मेज़बानी कर रहा है वो भारत भी नहीं कर रहा है, इंडोनेशिया नहीं कर रहा है, श्रीलंका नहीं कर रहा है, बल्कि कर रहा है आपका चाइना। तो एशियाई खेलों की मेज़बानी, हालांकि ये सारे एशियाई देश हैं, तो इनकी मेज़बानी इस बार 2022 की कर रहा है कौन? चाइना। तो उनचालीसवें का बी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन को देख लीजिएगा। चालीसवां क्वेश्चन है कि 1815 में उत्तराखंड में प्रथम डाक प्रणाली कहाँ स्थापित की गई? तो ये मैंने आप अगर आपने हमारी सुबह की वीडियोस देखी हैं तो आप सीधे सीधे इसका आंसर दे देंगे, अगर नहीं देखी है तो मैं बता दूं कि 1815 में डाक व्यवस्था शुरू की थी ट्रेल ने, किसके बीच? आपके अल्मोड़ा से श्रीनगर के बीच ये डाक व्यवस्था शुरू की गई थी। तो चालीसवें का सी जो आंसर है वो आपका सही हो जाएगा। ठीक है, इकतालीसवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि उत्तराखंड में वर्ष 2006 के परिसीमन में मैदानी क्षेत्रों में सृजित वो नई विधानसभाओं में सम्मिलित नहीं है। अब देखिए 2006 में परिसीमन हुआ, राज्य तो बन गया था 2000 में, ठीक है, और परिसीमन का कार्य हुआ उत्तर प्रदेश से जब अलग हुआ तो सीमाएं बांटी गई। तो उस समय की जो विधानसभा पहली छत्तीस सॉरी छत्तीस सीटें थी आपकी विधानसभा की, लेकिन उस समय परिसीमन का कार्य नहीं हुआ था। 2006 में परिसीमन का कार्य हुआ और सीटों की संख्या बन गई आपकी 70। और उस समय देखिए कौन-कौन शामिल नहीं हुआ था, आपका रायपुर था देहरादून में शामिल है, नानकमत्ता देहरादून में शामिल है, भेल देखिए बी एच ई एल, ठीक है, ये आपके हरिद्वार में शामिल है। तो विधानसभा का जो क्षेत्र होगा कौन सा नहीं होगा, खानपुर, क्योंकि खानपुर ना आपने सुना है ना मैंने सुना है, ये खानपुर यूपी का ही हो सकता है। तो अगर एलिमिनेशन मेथड पे जाएं तो रायपुर, नानकमत्ता और भेल तो आप सबको पता है, तो सीधे सीधे इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, यानी खानपुर जो विधानसभा क्षेत्र है उसमें सम्मिलित नहीं है। इकतालीसवें का बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, हम्बनटोटा पोर्ट स्थित है, हम्बनटोटा, ठीक है, ये आपका आ, भारत के जीएस के हिसाब से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो हम्बनटोटा जो पोर्ट है आपके कहाँ है, श्रीलंका में, वियतनाम में, सिंगापुर में या इंडोनेशिया में? तो हम्बनटोटा पोर्ट जो है आपका, इसका आंसर है ए, श्रीलंका में, ठीक है।
करंट अफेयर्स अगर आप लोग पढ़ते हैं, समाचार पत्र देखते हैं, तो आपको इसका आंसर पता चल जाएगा, क्योंकि नेवल बेस जो है, नौसेना जो है देशों की, आपको पता है संयुक्त युद्ध युद्धाभ्यास करती हैं। तो जब वो रुकती हैं, कहाँ रुकती हैं, तो वहाँ पर ये हम्बनटोटा जो पोर्ट है, तो इसके संबंध में आपको थोड़ा दिमाग में आ जाएगा कि हम्बनटोटा पोर्ट आपका श्रीलंका से संबंधित है। आगे देखिए ज्वाड प्रथा, तैंतीसवां तैंतालीसवां क्वेश्चन है कि ज्वाड प्रथा संबंधित है। अब ये ज्वाड प्रथा क्या है? कृषि धन है, स्त्री धन है, पशु धन है या शिक्षा धन है? तो देखिए जो ज्वाड प्रथा थी वो न कृषि धन से सम्मिलित थी, न पशुधन से और न शिक्षा धन से। वो ज्वाड प्रथा बहुत पुरानी प्रथा है जो थी आपके स्त्री धन से, यानी स्त्री का जब विवाह होता था तो जो वर पक्ष था वो कन्या पक्ष को पैसे देता था स्त्री के बदले, तो इसे कहते हैं ज्वाड़ प्रथा। चौवालीसवें क्वेश्चन को की ओर चलते हैं। और ऐसी जो प्रथा है आपके राजी जनजाति में भी देखने को मिलती है, ठीक है, और आपके भोटिया में भी मिलती है कुछ हद तक। तो ये आपका देखिए क्वेश्चन भी बनकर आ जाएगा। चौवालीसवें क्वेश्चन की ओर देखिए कि पल्लव वंश का सबसे शक्तिशाली जो राजा था वो कौन था? पल्लव वंश का जो सबसे शक्तिशाली राजा है, देखिए मैं अगर आंसर दूंगा तो मैं सीधे सीधे जाऊंगा डी पर। आप अगर जाएंगे तो ऑप्शन को देखेंगे एक बार, अगर नहीं पता होगा, देखिए मित्र मित्रदाता ये आपको नहीं पता है, मुझे भी नहीं पता है कौन है। स्पेलिरस ये भी नहीं पता, वोनोनीज ये भी नहीं पता, लेकिन डी गोंडोफर्नीज मुझे पता है। क्यों पता है? क्योंकि गोंडोफर्नीज जो है ये पल्लव वंश का ऐसा राजा था जिसने अपने जो है ईसाई धर्म से इतना प्रेरित हुआ था कि इसने अपने आप को ईसाई धर्म इसने स्वीकार कर लिया था। और गोंडा फर्नीज के टाइम पर ईसाई जो हैं वो पल्लव राज्यों में आए थे, ठीक है, मिशनरी। तो इन्होंने जो है ईसाई धर्म को स्वीकार कर लिया था। चौवालीसवां का जो सही आंसर हो जाएगा आपका डी है, गोंडा फर्नीज, ठीक है। अब कौन शक्तिशाली था ये हमें नहीं पता, लेकिन इतिहास की तरफ देखें तो गोंडा फर्नीज को पल्लव वंश का सबसे शक्तिशाली राजा है वो बताया गया है। पैंतालीस की तरफ देखें तो भारत में वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में आरंभ की गई सुधारवादी नीतियों के मुख्य कारण क्या थे? देखिए जो सुधारवादी जो नीतियाँ होती हैं वो क्यों लाई जाती हैं? विदेशी मुद्रा कोषों में कमी, विदेशी ऋणों की वृद्धि, विदेशी भुगतान में असंतुलन या उपयुक्त सभी, यानी इन सभियों के कारण ही सुधारवादी नीति उन्नीस सौ इक्यानवे लाई गई। तो देखिए जो सुधारवादी नीति थी वो आपके इन सभी कारणों से आई थी, यानी विदेशी मुद्रा जो है कोषों में कमी को आधार देखा गया, ठीक है, और विदेशी ऋणों की वृद्धि करनी थी, ठीक है, विदेशी भुगतान में असंतुलन भी देखा गया। तो ये उपयुक्त सभी ये जो है उदारवादी सुधारवादी नीतियाँ उन्नीस सौ इक्यानवे के अंतर्गत ये सारे बिंदु सम्मिलित थे, ठीक है। छियालीसवें की ओर देखें तो निम्न में से कौन कौशल भारत अभियान के एम्बेसडर नियुक्त किए गए हैं? अब ये भी उस समय का करंट अफेयर्स है, यानी 2019 का ही पेपर है, तो 2018 का या 2019 भी मान के चलें, अगर लास्ट लास्ट में हुआ होगा, यानी जुलाई या अगस्त या दिसंबर के टाइम, तो उसी साल का होगा। लेकिन ऑप्शंस पे देखें तो अक्षय कुमार और काजोल, अमिताभ बच्चन और दीपिका पादुकोण, अनुष्का शर्मा और वरुण धवन और अजय देवगन और आमिर खान। तो इनमें से सही जो आंसर है वो कौन है? तो देखिए कौशल भारत अभियान है, अगर उसे में ध्यान दें, सिर्फ नाम पे ध्यान दीजिए, कौशल भारत अभियान। अब अक्षय कुमार को उठा लीजिए, अक्षय कुमार ने फिल्म बनाई थी आपकी टॉयलेट एक प्रेम कथा, तो वो किससे संबंधित था? स्वच्छता से। तो ये आपका इससे जो आंसर है वो नहीं होगा ए। अमिताभ बच्चन वो पहले ही ऐड कर रहे हैं आपके, हैं उत्तराखंड इन सॉरी भारत इनक्रेडिबल का, ठीक है। अनुष्का शर्मा और वरुण धवन, तो इन्होंने एक मूवी की थी सुई धागा, ठीक है, जिसे जो है राष्ट्रीय पुरस्कार के सॉरी सुई धागा, सुई धागा में मेक इन इंडिया को बढ़ावा दिया गया था इस मूवी में। तो कौशल भारत अभियान से एम्बेसडर भी फिर अनुष्का और वरुण धवन को ही बनाया गया, अजय देवगन और आमिर खान नहीं, क्योंकि अजय देवगन को अभी तक शायद सरकारी एड मिले नहीं है, लेकिन आमिर खान को मिले हैं, ठीक है। इनक्रेडिबल इंडिया ये पहले करते थे, लेकिन इनका अभी कोई लेना देना नहीं है, तो सी इसका सही आंसर है, ठीक है। सैंतालीसवें क्वेश्चन को देखिए, देखिए ये भी जीएस सॉरी आपके रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो इसको भी छोड़ के चलिए और अड़तालीसवें पे चलते हैं। अड़तालीसवां क्वेश्चन है कि किस परमार शासक ने सर्वप्रथम अपने राज्य में अंग्रेजी शिक्षा प्रारंभ की थी? और मैंने आपको बताया था कि कौन था वो परमार शासक, कीर्ति शाह, प्रताप शाह, भवानी शाह, नरेंद्र शाह। तो देखिए शुरुआत हुई थी अंग्रेजी शिक्षा की किस समय से? आपके कीर्ति शाह से। तो अड़तालीसवें का जो ए सॉरी सॉरी कीर्ति शाह नहीं होगा, कीर्ति शाह के जो बेटे थे प्रताप शाह, क्योंकि ये अंग्रेज कीर्ति शाह ने तो यहीं पढ़ाई की थी और प्रताप शाह ने अंग्रेजी शिक्षा का शुरुआत की थी। और प्रताप शाह ने ही जो हिंदू विश्वविद्यालय है, बनारस का हिंदू विश्वविद्यालय जो मदन मोहन मालवीय ने बनाया था, उस समय उनको पैसे भी दिया था और कीर्ति शाह के नाम पर वहाँ एक जो है शोध स्थान भी है। तो अंग्रेजी शिक्षा देखिए नरेंद्र शाह और प्रताप शाह दोनों के टाइम शुरू हुई थी, लेकिन शुरुआत जो की थी वो प्रताप शाह ने की थी। तो अड़तालीसवें का जो सही आंसर है वो आपका प्रताप शाह है, ठीक है। और प्रताप शाह ने देखिए, प्रताप शाह ने नहीं, नरेंद्र शाह ने, और फिर आपके आते हैं नरेंद्र शाह, प्रताप शाह, प्रताप नगर इंटर कॉलेज की भी स्थापना की थी, ठीक है, नरेंद्र शाह ने। तो इसका सही आंसर अड़तालीसवें का बी है आपका। आ, अंग्रेजी शिक्षा की नींव जो है वो प्रताप शाह ने रखी थी। तो इसे ज़रा देख लीजिएगा क्योंकि कीर्ति शाह तो नहीं होगा इसका, ठीक है। तो एक बार आप एक बार देख लीजिए, मुझे तो प्रताप शाह लग रहा है। उनपचासवें को देखें तो उत्तराखंड का नवीन इतिहास नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो मैंने बहुत बार आपको पुस्तकों के जो है रीजनिंग हमेशा सुबह सुबह बताता हूँ। वो आपके ए एस भापा, ये ना आपने सुना ना मैंने सुना नाम। डॉक्टर शेखर पाठक ये भी नहीं है। अजय रावत और कटोच में आपको दिक्कत हो सकती है, तो अजय रावत अजय सिंह रावत नहीं है, जबकि यशवंत सिंह कटोच इसका सही आंसर है। नव उत्तराखंड का नवीन इतिहास हो गया, आपके पुरातत्व खोजें हो गई, तो इनसे संबंधित जो है अजय रा, ये सॉरी उत्तराखंड का इतिहास जो है वो अजय रावत ने भी लिखी है, लेकिन उत्तराखंड का नवीन इतिहास नामक जो पुस्तक है वो यशवंत सिंह कटोच ने लिखी है। तो इनकी पुस्तकें अगर आप पढ़ते हैं तो आपको ये आंसर पता होगा। पचासवें क्वेश्चन को देख लीजिएगा कि भारतीय अर्थव्यवस्था है, क्या है भारतीय अर्थव्यवस्था? समाजवादी है, मिश्रित है, पूंजीवादी है या सामंती है? तो भारतीय अर्थव्यवस्था आप सबको पता है कैसी अर्थव्यवस्था है, एक मिश्रित अर्थव्यवस्था है। समाजवादी भी नहीं है, पूंजीवादी भी नहीं है, सामंती भी नहीं है, बल्कि एक मिश्रित है, दोनों का मिला जुला रूप है तीनों का। पूर्वागिरी मेला कब लगता है? तो पूर्वागिरी मेला कहाँ लगता है पहले आपको ये बताना है। तो पूर्वागिरी मेला लगता है आपके चंपावत में, और ये आपके कब लगता है? चैत नवरात्रि के दिन आपका पूर्वागिरी मेला लगता है। ये आपका इक्यावनवे का ए इसका सही आंसर है आंसर है। बावनवे की ओर देखते हैं कि उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो देखिए उत्तर मध्य रेलवे कह रहा है, ठीक है। उत्तर रेलवे का जो मुख्यालय है वो आपका नई दिल्ली है, लेकिन उत्तर मध्य रेलवे का जो मुख्यालय है इसका जो सही आंसर है प्रयागराज, ठीक है। और पश्चिम उत्तर पश्चिम सॉरी पूर्व क्या, पूर्व का है आपका कोलकाता, और मुंबई जो है आपके आ, सेंट्रल है मुंबई, ठीक है।
तो इसका जो सही आंसर है आपका उत्तर मध्य जो रेलवे का मुख्यालय है उसका बी इसका सही आंसर है बावनवे का बी पी और आप जा सकते हैं। अगले क्वेश्चन को देखिए, न्यायिक न्यायिक पूर्व पुनरावलोकन की उत्पत्ति सर्वप्रथम कहाँ हुई? तो ये बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है और इसे देखिए कि ऑस्ट्रेलिया में नहीं हुई थी, संयुक्त राज्य अमेरिका में हुई थी, भारत में नहीं आई, भारत तो खुद लोगों से लेके आया, सोवियत संघ में भी नहीं है। तो इसका सही आंसर है बी, न्यायिक पुनरावलोकन, यानी फिर से समीक्षा कर सकता है न्यायालय अगर किसी को गलत सजा मिली है, यानी वो आपके सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है। ठीक है, तिरपनवे का बी सही आंसर है। चौवनवे क्वेश्चन की ओर देख लीजिए, समान नागरिक संहिता का उल्लेख कहाँ किया गया है? तो देखिए समान नागरिक संहिता का उल्लेख, ठीक है, ये भी आपका रिपीटेड क्वेश्चन है और अनुच्छेद 40 ये नहीं है, अनुच्छेद 42 ये भी आपका नहीं है, अनुच्छेद 46 ये भी आपका नहीं है, और अनुच्छेद 44 तो ये आपका सही आंसर है। ठीक है, तो अनुच्छेद 44 इसका सही आंसर है। और समान नागरिक संहिता हालांकि लागू तो है हमारे संविधान में, लेकिन सिर्फ गोवा एक ऐसा राज्य है जहां ये चल रही है। ठीक है, समान नागरिक संहिता मतलब कि सभी धर्म के जो लोगों के लिए सिर्फ एक कानून व्यवस्था है। अभी क्या है, हिंदू है, हिंदू मैरिज कोर्ट है और मुसलमानों का मुसलमानों का भी है, ठीक है, शिया का अलग है, ठीक है। तो इसलिए जो समान नागरिक संहिता थी अनुच्छेद 44 में है और गोवा एक ऐसा राज्य है जहां सिर्फ समान नागरिक संहिता है वो लागू की गई है। पचपनवें क्वेश्चन की ओर देखिए तो देवनागरी लिपि के आधार पर भोटी लिपि का आविष्कार किसने किया था? अब ये कुछ नया क्वेश्चन है और ये इम्पोर्टेंट भी हो सकता है अगर आप ध्यान से देखें तो, कि देवनागरी लिपि के आधार पर भोटी लिपि कहाँ से आई थी? तो देखिए थोना थोनमी संभोटा, लाभा ने, मोंगचेन ने या वियांग ने। देखिए भोटी लिपि में भोट आ रहा है ना आपका, और यहाँ इन तीनों चारों नामों में भोट किस में आ रहा है? थोनामी संभोटा में। तो इसका सही आंसर जो है आपका है ए। कभी-कभी जब चीज़ें ना आए तो आपको क्या है, चीज़ें क्या है शॉर्ट ट्रिक्स के माध्यम से याद करनी होती है। ठीक है, तो अपनी ट्रिक्स बनाते चलिए, तभी आपका जो है एग्ज़ाम है क्लियर होगा। हर एक चीज़ आप याद नहीं कर सकते हैं, कुछ ट्रिक्स भी आपको खुद क्रिएट करके याद रखनी है।
छप्पनवें क्वेश्चन को देख लीजिएगा कि ई लर्निंग में सम्मिलित क्या है। ई लर्निंग का मतलब क्या होता है? मतलब जब हम जो है डिजिटल माध्यम से अध्ययन करते हैं तो क्या है ये? कंप्यूटर आधारित प्रशिक्षण, वेब आधारित प्रशिक्षण, ये दोनों हैं या उपयुक्त में से कौन दोनों नहीं है? तो इसका सही आंसर है ये दोनों हैं, तो सी इसका सही आंसर है। ठीक है, सत्तावनवें क्वेश्चन की ओर देख लीजिएगा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कुमाऊं का कमिश्नर कौन था? तो ये भी बहुत बार पूछा गया है। बी डब्ल्यू ट्रेल ये नहीं था क्योंकि 1915 में ट्रेल को बनाया गया, उसके बाद ये सॉरी 1915 नहीं, 1915 में तो आपके कौन थे? 1915 में तो आपके ई गार्डनर थे, ठीक है, और गार्डनर के बाद आपके ट्रेल आए, हाँ जी 1815 में ट्रेल आए, और फिर आपके बेटन थे, फिर आपके हेनरी रैमजे। तो सैंतीस का सत्तावन का सी जो है वो सही आंसर होगा। अठारह सौ सत्तावन में जो है आपके हेनरी रैमजे आए थे। मगध मोहनजोदाड़ो की राजधानी थी, ठीक है, मगध मोहनजोदाड़ो की राजधानी थी, कहाँ थी? पाटलिपुत्र थी, अवंती थी, गांधार थी या अंग थी? अब ये मगध की जो राजधानी है ये चंद्रगुप्त मौर्य के मगध की बात हो रही है, तो उस समय जो मगध की राजधानी हुआ करती थी आपकी क्या? पाटलिपुत्र। तो ये इसका सही आंसर है। सत्तावनवे का सही आंसर आपका सी है, यानी हेनरी रैमजे। उनसाठ को देख लीजिए, प्रसिद्ध सदेई रचना किस लेखक की है? सदेई रचना चंद्रमोहन रतूड़ी, तारादत्त गैरोला, भवानी दत्त थपलियाल, विद्यासागर नौटियाल। तो सदेई सदेई जो रचना है आपकी प्रसिद्ध रचना है तारादत्त गैरोला की, ठीक है। ये आपके आ, कई काव्य रचनाएं भी इनकी इन्होंने की हैं। और मैंने जो है आपके उत्तराखंड की जिक्र कर रहा सुबह मॉर्निंग जो वीडियो चलाता है उसमें तारादत्त गैरोला का जिक्र मैंने किया है कि इन्होंने देखिए शिल्पकार जो सभा है, ठीक है, विशाल शिल्पकार सभा का उसका भी अध्यक्षता इन्होंने की थी, ठीक है, 1925 के दौरान, नहीं नहीं हाँ 1925 में। साठवें पर चलते हैं, निम्न में से कौन सी जनजाति लकड़ी की शिल्पकला के लिए जानी जाती है?
आगे देखिए ऑप्शंस, थारू जनजाति, भोटिया जनजाति, राजी जनजाति या उपरोक्त में से को, कोई नहीं। तो कह रहा है कि कौन सी जनजाति लकड़ी की शिल्पकला के लिए जानी जाती है? तो लकड़ी की शिल्पकला में कौन माहिर हो सकता है? ये आप देखिए, थारू जो जनजाति है उसका तो शिल्पकला से कोई संबंध नहीं है। भोटिया जनजाति और राजी जनजाति में आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन भोटिया जनजाति जो हैं ज़्यादातर क्या करते हैं, या तो व्यापार करते हैं या तो अपने जो पशु हैं ये ऊंचाई वाले इलाकों में ले जाते हैं, पशु चराई का विशेष काम करते हैं। लेकिन जो शिल्पकला है वो आपकी राजी जनजाति में देखने को मिलती है। तो साठवें का जो सी है वो आपके सही आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, इकसठवें क्वेश्चन को देखिए कि आदित्य नारायण पुरोहित किस क्षेत्र से संबंधित हैं? आदित्य नारायण पुरोहित किस क्षेत्र से संबंधित हैं? राजनीति, गायन, पर्वतारोही या कृषि वैज्ञानिक? तो आदित्य नारायण पुरोहित जो हैं ये आपके हैं कृषि वैज्ञानिक और इन्हें कृषि में भी आ, सम्मान मिल चुका है। ठीक है, सॉरी, साइंस का पुरस्कार भी इनको मिला है। बासठ, निम्न में से संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? संवैधानिक सलाहकार जो हैं आपके Jawaharlal Nehru, B N Rao, J B Kripalani या एल एन मुखर्जी। तो देखिए जो संविधान के संवैधानिक सलाहकार थे जवाहरलाल नेहरू नहीं थे, अगर आप चले जे बी कृपलानी भी नहीं थे, ए एल मुखर्जी नहीं करते, बी एन राव थे। और ये बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है, आपको आता होगा। इसका सही जो आंसर है वो आपका है बी, यानी बी एन राव। ठीक है, बासठवें का बी। तिरसठवें पर चलते हैं, क्वेश्चन क्या है तिरसठवां क्वेश्चन देखिए, तिरसठवां क्वेश्चन, यशवंत सिंह कटोच द्वारा निम्न में से कौन सी पुस्तक नहीं लिखी गई है? अब यशवंत सिंह कटोच की पुस्तक अभी ऊपर पूछी गई थी, कौन? उत्तराखंड का नवीन इतिहास। ठीक है, ये तो इनकी पुस्तक है। अब इनमें से कौन सी पुस्तक नहीं है? देखिए, मध्य हिमालय का पुरातत्व, मैंने कहा था कि ये पुरातत्व से संबंधित इनकी पुस्तकें थी। ठीक है, और इनके पास जो है कला का अपना एक संग्रहालय है, तो मध्य हिमालय की कला भी इनकी प्रमुख पुस्तक है। अब इनमें से कौन सी छूटी? उत्तराखंड के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी, तो इन्होंने स्वतंत्रता सेनानियों पर कोई भी पुस्तक नहीं लिखी है। तो ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। तो तिरसठवें का जो ए है, यानी कौन सी पुस्तक यशवंत सिंह कटोच की नहीं है, तो वो है उत्तराखंड के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी। तो उत्तराखंड के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी किसकी पुस्तक है, ये आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है।
अगले क्वेश्चन को देख लीजिएगा, चौसठवां क्वेश्चन है कि भारत नेट परियोजना। देखिए ये बहुत पुरानी परियोजना है, भारत नेट परियोजना जो है आपकी बहुत पुरानी है परियोजना, ठीक है। और किससे संबंधित है ये? ग्राम पंचायतों में ब्रॉडबैंड कनेक्शन देने से, पंचायतों में हर घर बिजली देने से, पंचायतों में रोजगार देने से। अब भारत नेट से ही आप समझ गए होंगे कि इसका जो संबंध है आपके नेट से है, तो कम नेट यानी ब्रॉडकास्ट से है, तो इसका जो पहला आंसर है वो हो जाएगा सही, यानी ग्राम पंचायतों में ब्रॉडबैंड कनेक्शन जो है वो दिया जाता है भारत नेट भारत नेट परियोजना, ठीक है। और ये भारत नेट परियोजना कब से देश के अंदर आई थी, तो इसको देखें तो भारत नेट परियोजना है आपके आ, ये आई थी आपके ऑप्टिकल फाइबर से रिलेटेड इसका संबंध है और नई परियोजना है, 2012 से है शायद, क्योंकि 2014 में मोदी जी की सरकार में भारत नेट परियोजना तो नहीं आई है, क्योंकि इस समय भी परियोजना आई है उसमें भारत ये फ्री इंटरनेट सेवा दी जा रही है, ठीक है, जहाँ झुग्गी झोपड़ियों के हैं उनसे संबंधित, यानी हर किसी को फ्री कनेक्शन या फ्री कनेक्टिविटी से जोड़ने के लिए। तो मोदी जी के टाइम पे भारत नेट जैसी सुविधा तो नहीं थी, लेकिन मनमोहन सिंह के समय में शायद भारत नेट परियोजना आई है, तो 2012 में शायद ये आई है। एक बार आप इसे गूगल कर लीजिएगा, भारत नेट परियोजना कब आई है। मुझे तो लग रहा है इसका दो हज़ार चौदह से पहले आई है, यानी 2012 में ये आई होगी, ठीक है। अगले क्वेश्चन को देख लीजिएगा कि पैंसठवां क्वेश्चन है, वन संरक्षण के लिए कल्याण सिंह रावत को ने मैत्री आंदोलन कब प्रारंभ किया गया? तो कल्याण सिंह रावत ये बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम में बनता है। कल्याण सिंह रावत ने मैती आंदोलन चलाया, मैत्री नहीं मैती था, तो ये आपके वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में है। सीधे सीधे आपको आंसर कर देना है वर्ष उन्नीस सौ छियानवे। नाइन्टी जो बॉन्ड है वो तो याद रख ही सकते हैं इसे, पैंसठवें का ए इसका सही आंसर है, ठीक है। आगे भी चलते हैं कि माजुली द्वीप संबंधित है। माजुली द्वीप देखिए कि सबसे बड़ा द्वीप है, सबसे बड़ा द्वीप है किसमें? नदी, सबसे बड़ा नदी द्वीप है माजुली द्वीप, एशिया का भी, ठीक है। और इसे आपको याद कर लेना है माजुली द्वीप को। ये मैंने देखा था पिछले आ, किसी एग्ज़ाम में भी ये पूछा गया था फिर से। और माजुली द्वीप किस नदी में स्थित है? तो ये आपके गंगा नदी में, ब्रह्मपुत्र नदी में, गोदावरी नदी में या आपके सिंधु नदी में है। तो माजुली से याद कीजिएगा, गंगा में तो नहीं है, गंगा नदी आ, में नहीं है, आपके ब्रह्मपुत्र नदी में है। सुंदरवन डेल्टा भी है आपका, ठीक है, सबसे बड़ा डेल्टा। यहाँ द्वीप की बात हो रही है, ब्रह्मपुत्र नदी में है आपका माजुली द्वीप। छियासठवें का सी इसका सही आंसर हो जाएगा, तो इस पर टिक मार दीजिएगा। जो सड़सठवां क्वेश्चन देख लीजिए, भारत का पहला विशिष्ट डॉग पार्क किस शहर में स्थापित किया गया? तो देखिए ये भी उस समय का करंट अफेयर्स था। तो पहला जो विशिष्ट डॉग पार्क था ये अभी सिर्फ हैदराबाद में स्थापित किया गया है और पता नहीं कितनी एकड़ भूमि में इसके लिया गया है, जिसमें सिर्फ कुत्तों के लिए बनाया गया है, जिसमें उनको वर्जिश करना, उनकी ट्रेनिंग वगैरह सब कुछ आप करवा सकते हैं। हैदराबाद में खोला गया है, ठीक है। और मैंने अभी हाल ही में आपसे पूछा था कि उत्तराखंड में पॉलिनेटर पार्क जो है, भारत का पहला पॉलिनेटर पार्क जो है कहाँ खोला गया है, हाल ही में पूछा गया क्वेश्चन है। अगर आपको नहीं पता है तो आप जो है मेरे सुबह की वीडियोस जो हैं वो जीके सीरीज वाली, उन्हें देखिए, यहीं से आपके क्वेश्चन इस बार बन के आएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन को देख लीजिए, अड़सठवां क्वेश्चन है, ऋतु प्रवास निम्न में से किस जनजाति द्वारा किया जाता है? तो ऋतु प्रवास आपका नागा, थारू, गद्दी या बोक्सा। तो गद्दी जो है वो करते हैं आपके ऋतु प्रवास, और गद्दी की हमारे जो लोकल भाषा में कहते हैं गद्दी, वैसे ये आपके भोटिया जनजाति से संबंधित हैं। वे लोग जो जानवरों को चराते हैं गद्दी उन्हीं को कहते हैं। हमारी स्थानीय भाषा में भी इसका काफ़ी यूज होता है गढ़वाली में, गद्दी, ठीक है। ऋतु प्रवास गद्दी, अड़सठवें का सी इसका सही आंसर है। उनसत्तरवें पे देखिए कि निम्न में से कौन सी संदेश सेवा अब सक्रिय नहीं है। तो देखिए कौन सी जो संदेश प्रक्रिया है वो अब सक्रिय नहीं है, कौन सी नहीं है। देखिए स्काइप अभी भी चल रहा है, स्काइप, और ये टेक्नोलॉजी वाले ज़्यादा जानते होंगे जो सोशल मीडिया, और सब मेरे ख्याल से सभी जानते होंगे। व्हाट्सएप भी अभी तक चल रहा है, वाइबर भी चलता है, ये वाइबर ये, ये आपके फ्री मैसेजेस था अभी तक ये चल रहा है इंटरनेट। लेकिन याहू जो मैसेंजर था वो बंद कर लिया गया है। याहू का जो मैसेंजर था, जैसे गूगल ने अपना ऑरकुट बंद कर लिया है, ऑरकुट हम चलाते थे, ठीक है, बंद हो चुका है। कार्तिकेयपुर का अंतिम कत्यूरी राजा, सत्तरवें को देखिए, कौन था कार्तिकेयपुर का अंतिम राजा?
ऑप्शन देखिए, नरसिंह देव, सली गहन देव, नकुल देव और सुबक्षीराज, और बहुत कॉमन है इन सब में सुबक्षीराज। तो आपने सत्तरवें का सीधे डी पर चले जाना है, कहीं नहीं देखना है, सीधे डी पर। सेवेंटी का डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब ये देखिए रीजनिंग का 318, 368, इनके बीच आप माइनस कीजिए। रीजनिंग का ये सीरीज है, आप रीजनिंग के क्वेश्चनों को अलग से जाके देख लीजिएगा, इसमें काफ़ी वक्त लगेगा। बहत्तरवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि उत्तराखंड सरकार ने फुटबॉल को राज्य खेल का घोषित किया, और ये मैंने हाल ही में आपको सुबह की वीडियो से उसमें बताया था कि कब घोषित किया था। ये वर्ष 2011 में फुटबॉल को राज्य घोषित। कहीं ना आओ देखना है ना ताओ, सीधे 2011 पर आपने आंसर दे देना है। और आपके ढोल दमाओं को 2000 कब बनाया गया, 15 में, ठीक है। तिहत्तरों के देखिए, छवि के एक छोटे संस्करण को कहा जाता है। छवि यानी आपका क्या होता है, प्रतिबिंब। प्रतिबिंब के छोटे संस्करण को क्या कहा जाता है? Flip art, bitmap, portable network graphing या थंबनेल। तो इसका सही आंसर जो है बहुत कॉमन आंसर है। वो इसलिए कॉमन है क्योंकि अक्सर हम अपने यूट्यूब में इसका इस्तेमाल करते हैं और मैं भी अक्सर अपने वीडियोस में लगाता हूँ। छवि प्रतिबिंब का एक छोटा संस्करण, हम अपनी प्रतिबिंब का एक छोटा संस्करण देते हैं, थंबनेल कहलाता है, ठीक है। तो ये काफ़ी रचनात्मक एक क्वेश्चन था और इसका जो आंसर है डी इसका सही आंसर है। फ्लिप आर्ट तो नहीं है, बिटमैप तो ये बिटमैप ये समझिए आप, बिटमैप जो है ये एक एप्लीकेशंस है, एप्लीकेशन है फोटो से related bitmap. Portable networking graphing ये तो बहुत बड़ा नाम हो गया, ठीक है। तो इसका सही आंसर है आपका डी थंबनेल, क्योंकि हम अक्सर इसे वीडियो में यूट्यूब में यूज़ करते हैं। चौहत्तरवें क्वेश्चन की ओर देख लीजिए, 1580 में अकबर ने अपने पूरे साम्राज्य को कितने सूबों में बांटा था? तो देखिए कितने सूबों में इन्होंने बांटा था अकबर ने 1580 में, ठीक है। ये आपका 14, 12, 10 या 16। तो देखिए ये अकबर ने बांटा था आपके 12 सूबों में, ठीक है। मनसबदारी व्यवस्था भी अकबर ने ही ये चलाई थी। चौहत्तरवें का ए इसका सही आंसर है। अब पिचहत्तरवें क्वेश्चन को देख लीजिएगा, अभी 140 क्वेश्चन होने हैं तो अभी भी काफ़ी क्वेश्चन बच जाते हैं, यानी 70 करीब क्वेश्चन, सत्तर नहीं पैंसठ करीब बच गए हैं। तो पिचहत्तरवें क्वेश्चन देख लीजिएगा कि वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर भारत की दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर क्या है। ऑप्शन देख लीजिएगा, सत्रह दशमलव छः चार प्रतिशत, तेईस दशमलव आठ छः प्रतिशत, चौबीस दशमलव छः छः प्रतिशत या चौबीस दशमलव आठ शून्य प्रतिशत। तो दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर है उसमें जो है आपके उत्तराखंड की अच्छा भारत की भारत की पूछ रहा है तो पिचहत्तरवें का आपका सही आंसर हो जाएगा ए, सत्रह दशमलव छः चार प्रतिशत की तेजी से बढ़ा है, ठीक है। छिहत्तरवें क्वेश्चन को देख लीजिएगा, निम्न युग्मों से कौन सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? हरियाली मेला नैनीताल, मोस्ट मानू मेला पिथौरागढ़, जाख मेला उत्तरकाशी, कालिदास महोत्सव रुद्रप्रयाग। अब देखिए छिहत्तरवें जो है आपका जाख मेला है वो आपके रुद्रप्रयाग के गुप्तकाशी में लगता है। तो सी जो है मुझे तो यही लग रहा है क्योंकि ये इसका सही आंसर होगा छिहत्तरवें का सी। आप भी एक बार देख लीजिएगा। वैसे जाख मेला तो नहीं लगता लेकिन जाख देवी है, ठीक है, जाख देवी ये आपके कुमाऊं में एक देवी हैं, ठीक है। और जाख देवता जो है ये हमारे गढ़वाल में है और जाख मेला भी हमारे गढ़वाल के रुद्रप्रयाग में लगता है। और मैं खुद रुद्रप्रयाग से हूँ तो मुझे पता है कि जाख मेला आपका गुप्तकाशी में लगता है, ठीक है। अंगारों पे नाचते हैं जाग देवता, तो इसका सी इसका सही आंसर हो जाएगा। सतहत्तर, वह कौन सा मूल अधिकार है जो राष्ट्रीय आपातकाल में भी निलंबित नहीं किया जा सकता है? तो देखिए इस बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बन के आ सकता है आपका। पूछने का तरीका अलग अलग है लेकिन जो भाव है वो सेम रहता है कि कौन सा जो है राष्ट्रीय आपातकाल में निलंबित नहीं किया जा सकता। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, अवसर की समानता का अधिकार, जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार या पूरे देश में स्वतंत्र रूप से स्थानांतरित करने का अधिकार आदेश। तो देखिए ये सारे जो अधिकार हैं वो निरस्त किए जा सकते हैं, लेकिन उनमें से सबसे बड़ा जो अधिकार है वो कभी निरस्त नहीं किया जा सकता, वो है आपका सी, यानी जीवन की जो आपकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता है, जीवन जीने की स्वतंत्रता है, आपके जीवन तो जीवन के लिए ये आपका स्वतंत्रता का सी जो है, चाहे आपातकाल आए तब भी ये मान्य नहीं होगा, क्योंकि तब संयुक्त राष्ट्र संघ इसीलिए तो बैठा हुआ है, युद्ध होगा तो वो सब देखता रहता है, मानवाधिकार आयोग इतने सारे गठित हैं। अठहत्तरवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि अठहत्तरवां क्वेश्चन, अल्मोड़ा का पुलिस थाना जो पर्वतीय क्षेत्र का पहला थाना था स्थापित हुआ था। तो अल्मोड़ा जो थाना था ये आपके उन्नीस सौ अठारह सौ चौंतीस, अठारह सौ छत्तीस, अठारह सौ सैंतालीस, अठारह सौ सैंतीस में। तो अल्मोड़ा का जो पुलिस थाना है वो डी है, इसका सही आंसर है। कई बार पूछा गया, रिपीटेड क्वेश्चन है, तो इसे याद कीजिए कर दीजिएगा। अठारह सौ सैंतीस अल्मोड़ा थाना और अल्मोड़ा जेल बहुत फेमस रही, जहां आपके जवाहरलाल नेहरू को भी कैद करके रखा गया था। इंदिरा के लिए पत्र तो वो आपके लिखा था अल्मोड़ा जेल से, ठीक है।
सेवेंटी नाइन चलते हैं, राज्य निर्वाचन आयोग का गठन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत आता है? तो इसका भी सीधे सीधे आपने जाना है दो सौ तैंतालीस के, कहीं नहीं जाना है, दो सौ तैंतालीस के, ठीक है। क ख ग ऐसे भी बन के आता है, अभी तो के दे रखा है तो इसके कई हिंदी में तो ख ऐसा बन के आता है। उन्नीस सौ उनासी का आपके ए हो जाएगा सही आंसर। अस्सी को देख लीजिएगा, उपग्रह मौसम निदेशालय स्थित है, तो उपग्रह मौसम निदेशालय जो है आपके पुणे में, मुंबई में, कोलकाता में या नई दिल्ली में? तो इसका सही आंसर है आपका नई दिल्ली। जो मौसम विभाग जो है आपका जो केंद्र है वो नई दिल्ली में स्थापित है, ठीक है। इक्यासीवीं को एक तरफ देखें कि प्रसिद्ध पुस्तक मसूरी मैंडले के लेखक कौन है? तो मसूरी मैंडले ये शायद मैंने आपको आ, हमारी जो जीके सीरीज है उसके अंतर्गत बताना अभी बताया नहीं है, तो ये फेमस पुस्तक रही थी आपके एस पी डबराल की नहीं थी, ए परमार की नहीं थी, जी सी पांडे की नहीं थी, ये गणेश शैली की थी। और शैली जी ने ही मेंडले जो है इंग्लिश में रचना की है मसूरी मेंडले, ठीक है, प्रोफेसर गणेश शैली। इक्यासी का जो है ये इसका सही आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर देख लीजिएगा, निम्न में से सबसे कम उम्र में एवरेस्ट की शिखर पर पहुंचने वाली लड़की कौन सी थी? तो ताशी और मुंगसी तो दोनों बहनें हैं और सबसे कम उम्र की तो ये दोनों नहीं है, इक्कीस बरस के ये ऊपर हैं, ठीक है, तो इनको तो सीधे कर लीजिएगा क्रॉस। अब बच गई आपके नीमा चेमजी और मालवत पूर्णा, तो इन दोनों में से एक बच्चा है जो तेरह साल की बच्ची है जो सबसे कम उम्र की थी, जिन्होंने एवरेस्ट की चढ़ाई की थी, तो वो कौन है आपके मालवत पूर्णा, ठीक है। इन्होंने क्या है सबसे कम उम्र की लड़की है जिन्होंने एवरेस्ट की चढ़ाई की है। तिरासीवें क्वेश्चन को देख लीजिएगा, रमन अपना सर नीचे और पैर ऊपर किए हुए योग कर रहा है, नहीं इसे भी छोड़िए, ये आपके रीजनिंग क्वेश्चन है। जाड़ जनजाति समाज कितने भागों में बांटा है? तो जाड़ जो है जनजातीय समाज आपके आ, बांटा गया है चार, तीन, दो या पाँच में। तो जाड़ जो जनजाति है आपके तीन जनजातियों में आ गई, ठीक है। एक तो आपकी आपकी भोटिया है, ठीक है, एक तो जाड़ हो गया, और अभी एक हमने ऊपर जिक्र किया था, आ, भूल गया मैं, अभी आया था इसका जिक्र आया था, गद्दी, गद्दी भी जाड़ी में आते हैं। हालांकि एक स्थानीय भाषा जो है उत्तराखंड की भाषा में एक और ये कहते हैं। और जाड़ जनजाति जो है भोटिया जनजाति, वैसे तीन इसका सही आंसर है, तीन भागों में बांटे गए हैं।
पचासवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि 25 मार्च 2006 को उत्तराखंड सरकार द्वारा किस संस्था को मानित डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया है? तो देखिए 2006 की बात हो रही है और वो भी 25 मार्च की। तो मैंने ये आपको कहा है, बताया है हमारे संस्थान वाली वीडियो के अंतर्गत। तो आपने ग्राफिक एरा में तो नहीं जाना है, न हिमालयन इंस्टीट्यूट में जाना है, ये आपका ट्रस्ट है, यहाँ भी नहीं जाना है। उत्तराखंड आयुर्वेद कॉलेज ये आपका देहरादून के अंदर खोला गया आयुर्वेद का। लेकिन सी जो है वो 2006 में योगपीठ, जो पतंजलि योगपीठ ने खोला था, 2006 में बन के आया था, तो ये आपका डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया है, ठीक है, रामदेव बाबा का। छियासवें पे चलते हैं कि बद्रीदत्त पांडे की पुस्तक का नाम क्या है? तो बद्रीदत्त पांडे की पुस्तक का नाम सीधे सीधे आप जाइए, कुमाऊं का इतिहास, काफ़ी आसान क्वेश्चन है, तो आंसर है। सीधे सतासवें पे चलते हैं। डॉक्टर अजीत चंद्र कुंवर को किस वर्ष में युवा वैज्ञानिक पुरस्कार दिया गया? तो युवा वैज्ञानिक पुरस्कार दिया गया था डॉक्टर अजीत चंद्र को। कब दिया गया था? 1980, 1981, 1990 और इनमें से कोई नहीं। तो ये दोनों देखिए 80, 81 और 90 ये तीनों आसपास ही हैं, लेकिन इसका सही आंसर जो है 1900 चंद्र कुमार इक्यासी में इन्हें दिया गया था, वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी, वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में चंद्र को दिया गया। अट्ठासी को देखिए कि कीड़ा जड़ी जो है वो है क्या? पर्वत, त्योहार, वस्त्र, औषधि। सीधे सीधे इसका आंसर है डी, औषधि है, ठीक है। 89 की ओर चलें। यदि आपको अक्सर दस्तावेज बनाने, संपादित करने और प्रिंट करने की आवश्यकता होती है तो निम्न में से किस प्रकार के सॉफ्टवेयर का उपयोग करना चाहिए? Spreadsheet, uni desktop publishing, Unix या वर्ड प्रोसेसिंग। तो इसका जो है अगर आपको दस्तावेज संपादित करने और प्रिंट करने की आवश्यकता होती है तो आपको किस पे जाना है? किस पे जाना है? वर्ड प्रोसेसिंग पे। डेस्कटॉप पब्लिशिंग पे तो नहीं जाएंगे, ये तो नाम ही नहीं आ रहा है, हमें तो वर्ड फाइल देखनी है ना, तो वर्ड प्रोसेसिंग इसका सही आंसर हो जाएगा। यूनिक्स तो नहीं है, यूनिक्स ठीक है, और स्प्रेडशीट तो आपके एक्सेल के अंतर्गत आता है, इसका तो प्रिंट से कोई लेना देना ही नहीं है। तो वर्ड प्रोसेसिंग के अंतर्गत ही आपका प्रिंट की आवश्यकता, प्रिंट जो है वो आएगा। नब्बेवें को देखिए कि भारत में मोहम्मद गौरी के आक्रमण के समय दिल्ली का शासक कौन था? तो ये बहुत ही आसान है, मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान पे कई बार आक्रमण किया, तो कौन था? पृथ्वीराज तो हाँ, चौहान तृतीय। और कि कौन सा युद्ध हुआ था इन दोनों के बीच, आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। इक्यानवे क्वेश्चन की ओर देख लीजिएगा। दो हज़ार अठारह उन्नीस के संघीय बजट में राजकोषीय घाटा लक्षित किया गया है। और ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्यों है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन? क्योंकि भारत सरकार ने कहा था कि हम क्या है, राजकोषीय जो घाटा है उसे इतने हद तक, यानी एक लक्षित उन्होंने परसेंटेज रखा कि इतने हद तक हम उसे कम कर देंगे। तो इक्यानवे में तीन दशमलव पाँच प्रतिशत, छः प्रतिशत, तीन दशमलव दो प्रतिशत, तीन दशमलव तीन प्रतिशत। तो इसका जो सही आंसर था वो है डी, यानी तीन दशमलव तीन प्रतिशत कहा था कि हम इसे राजकोषीय घाटे को कम कर देंगे। और यही कारण है कि आपकी दिन प्रतिदिन महंगाई बढ़ रही है, तेल के दाम बढ़ रहे हैं। अब ये घाटा कम करने की वजह से बढ़ रहा है या जानबूझकर इसे किया जा रहा है, ये तो अब सरकार जाने, क्योंकि प्रति दाम बैरल के दाम आपको पता है कम ही चल रहे हैं अभी अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में। लेकिन इनका जो राजकोषीय घाटा जो संघीय बजट के अंतर्गत बताया था, तो उसे ही लक्षित करने के लिए ये सब कारनामे हो रहे हैं अब, ठीक है। क्योंकि 2020 में तो आपके आ, फिर क्या रहा, कोरोना काल रहा, तो फिर घाटा तो और बढ़ गया होगा, इसलिए 2021 में इसकी भरपाई की जा रही है। तो इसलिए इतना महंगाई की दोहरी मार है पड़ने लगी है। बयानवे की ओर चलें। यदि एक गांव के बारह प्रतिशत लोग, सॉरी ये भी आपके रीजनिंग से है। अगले क्वेश्चन को देखिए, किस मंत्रालय द्वारा मिशन सत्यनिष्ठ लॉन्च किया गया? मिशन सत्यनिष्ठ विदेश मंत्रालय, रेल मंत्रालय, गृह मंत्रालय, मानव संसाधन विकास मंत्रालय। तो इसका जो सही आंसर है वो मिशन सत्यनिष्ठ जो चलाया गया था आपके रेल मंत्रालय है। तो तिरानवे का जो है बी इसका सही आंसर है। क्यों चलाया गया था? क्योंकि जो रेलवे कर्मचारी हैं उनके लिए ये लॉन्च किया गया है ये मिशन, ठीक है। चौरानवे को देखें, क्योंकि दुनिया की कहते हैं कि सबसे बड़ी एम्प्लॉय देने वाली कंपनी है भारतीय रेल, ठीक है। तो इसलिए भी इनके लिए ये मिशन सत्यनिष्ठ चलाया गया है उनके कर्मचारियों के लिए। अगले देखिए, विश्व का सबसे अधिक व्यस्त समुद्री मार्ग कौन है? तो विश्व का सबसे अधिक व्यस्त समुद्री मार्ग आपका है उत्तरी अटलांटिक। अटलांटिक महासागर जो है बहुत ही व्यस्त महासागर है, ठीक है, व्यापारिक दृष्टिकोण से अगर देखें, ठीक है। यूरोप यहाँ मिलते हैं, अमेरिका से भी यहाँ जाते हैं, तो इसलिए भी काफ़ी व्यस्त है। पिचानवे की ओर देखिए, भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह कौन है? चेन्नई है, कोलकाता है, केरल है, मुंबई है। तो प्राकृतिक बंदरगाह तो सिर्फ आपका एक ही है, यानी मुंबई। तो पिचानवे का डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। भारतीय संसद में सम्मिलित हैं लोकसभा और सभी मंत्रीगण, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, लोकसभा प्रधानमंत्री, लोकसभा, राज्यसभा तथा राष्ट्रपति। तो इसका जो भारतीय संसद में कौन सम्मिलित है, संसद में कौन आते हैं आपके? लोकसभा आता है, राज्यसभा आता है और राष्ट्रपति आता है, ठीक है। तो छियानवे का डी इसका सही आंसर हो जाएगा।
ये काफ़ी आसान क्वेश्चन था। आगे चलते हैं सतानवे की ओर। शिवालिक श्रेणी का प्राचीन नाम क्या है? कैलाश पर्वत शिवालिक श्रेणी का नाम तो नहीं होगा, ठीक है। शिवालिक श्रेणियां तो सबसे निचली श्रेणियां हैं। हिमालय पर्वत भी नहीं है। उपरोक्त में से कौन ही? तो मैनाक पर्वत है। और कहता है शिव की भूमि, शिव की भौं, सॉरी शिव की भौं के सौ के नाम से भी जाना जाता है। तो सतानवे का बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। एक्सेल में सभी फॉर्मूले के किस चिन्ह से शुरुआत की जाती है? तो बहुत ही आसान है आपका बारह। अठानवे का ए है, बराबर के निशान से सभी फॉर्मूले आपके एक्सेल सीट के अंदर लगाए जाते हैं, ठीक है। भारत में नागरिक सेवा जन्मदाता कौन है? तो नागरिक सेवा का जो जन्मदाता है सो सिर्फ एक है आपका डॉट कॉर्नवालिस। और काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है, हर बार पूछा जाता है। तो निन्यानवे का सीधे सीधे आप ए पर आंसर कर लीजिएगा, लॉर्ड कॉर्नवालिस भारतीय नागरिक सेवा का जन्मदाता। नागरिक सेवा क्या हुई आपके, जो अभी यूपीएससी वगैरह चलता है, ये सारी आधिकारिक सेवाएं। सो वहाँ क्वेश्चन है मुद्रा का मुख्य कार्य क्या है? मुद्रा का मुख्य कार्य है विनिमय का माध्यम, मूल्य का संचय। देखिए विनिमय का माध्यम भी मुद्रा है और मूल्य भी इससे संचित होता है। तो सौवें का जो होगा वो ए और बी है, दोनों ही सही आंसर है। एक सौ एकवां की ओर चलिए तो 2018 में राष्ट्रीय पोषण सप्ताह मनाया गया। कब मनाया गया 2018 का राष्ट्र? तो ये करंट का क्वेश्चन है, इसे छोड़ दीजिए। दो हज़ार एक सौ दो की ओर ध्यान दीजिएगा। इनमें से कौन सी अवसादी सेल है? अवसादी सेल तो इनमें से कौन है? अभ्रक है, ग्रेनाइट है, नाइस है या बलुआ पत्थर है? तो बलुआ पत्थर जो है आपकी अवसादी सेल है, ठीक है। 103 की ओर ध्यान दीजिए। अमर शहीद श्रीदेव सुमन की पत्नी का नाम क्या था? तो इनकी पत्नी का नाम था विलय लक्ष्मी, ठीक है। 103 का ए जो है वो सही आंसर है। आ, मैं इसलिए सीधे तुक्का कर दिया क्योंकि मैंने श्रीदेव सुमन की वो कहानी पढ़ी और श्रीदेव सुमन ने सुमन सौरभ से एक पुस्तक का भी विमोचन किया था, ठीक है। सुमन सौरभ कब ये आई थी? ठीक है, आपके 1937 में। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बनकर आता है क्वेश्चन। 104 का ओर चलते हैं कि पश्चिमी तटीय मैदान गोवा से केरल के मध्य किस नाम से जाना जाता है? तो पश्चिमी तटीय मैदान है जो गोवा से केरल के मध्य किस नाम से जाना जाता है? कोरोमंडल, मालाबार, कोंकण या उत्तरी सर, उत्तरी सरकार। तो गोवा से केरल जो जाना जाता है आपका जाना जाता है को कोंकण, और कोरोमंडल आपका गुजरात वाला क्षेत्र हो जाता है, ठीक है।
तो ये हो जाएगा आपका सी, कोंकण तट, 104 का सी। आगे चलिए 105वें क्वेश्चन की ओर। निम्न में से किस राष्ट्रपति को निर्विरोध चुना गया? और ये बहुत ही क्वेश्चन है, बोलते हैं कि कॉमन क्वेश्चन कई बार बन के आता है एग्जाम के अंदर। निर्विरोध चुना गया था इन सभी में से किसको? हालांकि एपीजे अब्दुल कलाम को भी बाद में निर्विरोध ही चुना गया था, लेकिन किस राष्ट्रपति को निर्विरोध चुना गया था? उसमें सबसे पहले थे नीलम संजीव रेड्डी, जिन्हें निर्विरोध चुना गया था। 105 का डी जो है सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि एपीजे अब्दुल कलाम तो उस समय कांग्रेस द्वारा किया था, फिर मनोनीत, और फिर जो है भाजपा सरकार भी इन्हें लेके आई थी, ठीक है। हालांकि इनके टाइम भी कुछ विवाद नहीं था, लेकिन इनके विपक्ष में नीलम संजीव रेड्डी के कोई था ही नहीं। 106, निम्न में से किस झील की गहराई सर्वाधिक है? और ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। तो सर्वाधिक गहराई वाला झील जो है आपका नौकुचिया ताल है, जो आपके नैनीताल में स्थित है। नैनी झील, भीमताल, सात ताल, ये सारे तो वही है नैनीताल में, लेकिन नौकुचिया ताल जो है सबसे गहराई वाली झील है। प्लॉटर कार्य करता है। प्लॉटर क्या कार्य करता है? 107वें को ध्यान दीजिएगा। इनपुट उपकरण के रूप में, आउटपुट उपकरण के रूप में, इनपुट और आउटपुट उपकरण के रूप में, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आउटपुट उपकरण है प्लॉटर, जो एक पेन के रूप में आप देखिएगा, पॉइंटर के भी काम करता है प्लॉटर, और आउटपुट ये डिवाइस है, ठीक है। 108वीं को देखिए, खजुराहो के मंदिरों का निर्माण करवाया जाता है, करवाया था, सॉरी, किसने कराया था खजुराहो के मंदिरों का निर्माण? खजुराहो के मंदिर कहाँ हैं? ये आपके मध्य प्रदेश में। तो आपने अगर एमपी का वो गाना सुना होगा, एमपी गजब है, ठीक है, उनका ऐड है, काफ़ी फेमस है। अगर आपको खजुराहो के बारे में नहीं पता तो वो ऐड सुन लीजिएगा, राजस्थान के ऐड सुन लीजिएगा, हैं, उत्तराखंड के ऐड सुन लीजिएगा, कई जानकारियाँ तो आपको यहीं से मिल जाएंगी। खजुराहो के मंदिरों का जो निर्माण करवाया था वो आपके कार्य कराया था किसने? चंदेलों ने। 108वें का सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चंदेल थे, बहुत कला में माहिर थे। लघु उद्योगों के विकास हेतु महत्वपूर्ण संस्था है। तो लघु उद्योगों के विकास के लिए कौन खुलाई गई थी? S I D B I नहीं, I D B I, Exim bank, या उपरोक्त में से कौन? तो एग्जिम बैंक तो नहीं खुलाई गई, तो सीधे सीधे कट्टा मारा, तो ए डी बी आई थी, I D B I sorry, ये आपकी स्मॉल इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट बैंक जो कहते हैं I D B I. तो 109 का जो, सॉरी नहीं, S I D B I होगी ना, I D B I क्यों करो, small industries development bank of India, S I D B I, ठीक है, सिडबी, ये खोली गई थी। और इसका कार्यालय कहाँ है आपका? लखनऊ में, ठीक है। उन्नीस सौ नब्बे में ये खोली गई थी शायद, नाइनटीन नाइन्टी में। एक बार देख लीजिएगा सिडबी कब खोला गया। तो सिडबी है, सिडबी, हालांकि हिंदी में लिखा है तो थोड़ा सा दिमाग तो घूमता ही है। सिडबी लखनऊ में है उन्नीस सौ नब्बे, ठीक है। एक सौ दसवें में चलते हैं, निम्न में से उच्च न्यायालय तथा सर्वोच्च न्यायालय दोनों के न्यायाधिकार क्षेत्र में क्या होता है? तो न्यायाधिकार क्षेत्र में क्या होता है दोनों के संविधान के उल्लंघन के विरुद्ध संरक्षण, मौलिक अधिकारों का संरक्षण, केंद्र और राज्यों के मध्य होने वाले विवाद या दो या दो से अधिक राज्यों के मध्य होने वाले विवाद। सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों के न्यायाधिकार के अंतर्गत आते हैं मौलिक अधिकारों का संरक्षण, यानी जो हमारे अधिकार हैं उनको संरक्षित करने का कार्य करता है संविधान, सॉरी हमारे न्यायालय। तो एक सौ दसवें का बी इसका सही आंसर हो जाएगा। एक सौ ग्यारह की ओर देखिए, गोलू देवता का उद्भव स्थान कहाँ है? चंपावत, हरिद्वार, ऋषिकेश, नैनीताल। ऋषिकेश नहीं है, अगर हम जाएं एलिमिनेशन मेथड, हरिद्वार भी नहीं है, नैनीताल नहीं है, चंपावत इसका सही आंसर है। तो गोलू देवता के उद्भव स्थान कहाँ है? चंपावत है। और कहाँ के ये देवता थे? वैसे गोलू देवता आपके प्रेरित हुए हैं कहाँ से? कहते हैं नेपाल भी इनका मूल था, गोलू देवता हो गए आपके। और भी कई स्थान हैं, आप जाकर वेबसाइट we wegarhwali dot com के अंदर जाइए और वहाँ जाकर पढ़िए, ये सारी जानकारी आपको वहाँ मिल जाएगी, वो भी बिना किसी पैसे दिए, ठीक है। तो पढ़िए, मेहनत कीजिए। एक सौ बारह पे चलते हैं, इनमें से किस भाषा में राय बहादुर डॉक्टर पातीराम ने पहली बार गढ़वाल का इतिहास प्रकाशित किया था? तो इन्होंने तो पूरी ही कहानी बता दी कि गढ़वाल का इतिहास पातीराम ने बताया, राय बहादुर डॉक्टर पातीराम, ठीक है। कभी कभी क्वेश्चन नहीं आपको बन के आएगा राय बहादुर, ठीक है, ऑप्शन में राय बहादुर भी, तो आपको ध्यान देना है राय बहादुर डॉक्टर पातीराम है। तो एक सौ बारहवें का जो क्वेश्चन है, गढ़वाली है में लिखी थी, कुमाऊनी में लिखी थी, हिंदी में लिखी थी या अंग्रेजी में लिखी थी? तो डॉक्टर साहब हैं यार, तो लिखेंगे अंग्रेजी में, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक सौ बारह का डी, ठीक है। कुमाऊं परिषद का पहला अधिवेशन कब हुआ था? कुमाऊं परिषद का मैंने कहा था पहला जो गठन हुआ था उन्नीस सौ सोलह में और पहला अधिवेशन उसका हुआ था उन्नीस सौ सत्रह में। ये मैंने आपको अपने चैनल के माध्यम से आ, हमारे जो दस क्वेश्चन बन के आते हैं उसमें बताया था। देखिए कितने वो दस क्वेश्चन के अंदर कितने क्वेश्चन बन के आए हैं। तो ऐसे ही आपके एग्जाम में भी होने वाला है, तो आप जाके वीडियोस देख लीजिएगा, हर सुबह दस क्वेश्चन इतना मुश्किल तो नहीं है। तो कुमाऊं परिषद का पहला अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था। और यहाँ देखिए उन्नीस सौ सत्रह के अंतर्गत क्या दिया है, नैनीताल और अल्मोड़ा। अब सबको पता है नैनीताल, तो इसका आंसर नहीं होगा, तो सीधे सीधे आपने करना है अल्मोड़ा। एक सौ तेरह का जो शी है इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अल्मोड़ा। 114 पे चलते हैं। ब्रिटिश काल में उत्तराखंड में प्रधान का मुख्य दायित्व क्या था? तो प्रधान का मुख्य दायित्व अब जो वर्तमान में है आज़ाद हिंद, आज़ाद भारत में तो अलग है, यानी उसका काम सभी व्यवस्थाएं देखना है, ठीक है, गांव से रिलेटेड। लेकिन उस समय जो ब्रिटिश शासनकाल में उसका सिर्फ एक ही काम रहता था, क्या रहता था? राजस्व एकत्र करना। तो 114 का सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। 115 पे चलते हैं। उत्तराखंड में हस्तशिल्प सामग्री मोस्टा को उत्पादित करने में निम्न में से कौन सा कच्चा माल प्रयोग किया जाता है? तो देखिए मोस्टा को उत्पादन करने में रिंगाल, बांस, चीड़ वृक्ष की छाल, पांगार वृक्ष। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछले बार आया है, लोगों ने पढ़ा भी है, तो इसका आंसर है ए रिंगाल। और मुझे पता है कई लोगों को इसका आंसर पता होगा। 115 का ए जो है इसका सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ऐतिहासिक स्थल लघु लघु उड़ियार, लाखू उड़ियार होगा शायद, किस नदी के तट पर स्थित है? कोसी, सुयाल, गोला या गंगा? अब देखिए ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। गोला नदी के किनारे, तो गोला नदी आपके नैनीताल में है, तो ये तो लाखू उड़ियार तो नहीं होगा। गंगा भी नहीं होगा, गंगा आपके कुमाऊं में बहती नहीं है। अब बची आपकी कोसी और सुयाल नदी, तो लाखू उड़ियार पहले कहाँ है? ठीक है, कहाँ है आपका लाखू उड़ियार? और गोरखिया उड़ियार आपका चमोली में है, लाखू उड़ियार आपका अल्मोड़ा में है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुयाल नदी के तट पर ही लाखू उड़ियार बनाया गया है। लघु उड़ियार है कि लाखू उड़ियार होगा। कोसी नदी तो अल्मोड़ा में है, कोसी नदी भी है, ठीक है। 117 पर चलते हैं। निम्न में से उपकरण लोकल एरिया नेटवर्क LNA internet को जोड़ता है। तो LNA local network adapter, repeater, router, इनमें से कोई नहीं, तो राउटर इसका सही आंसर है। LNA जो राउटर है हर किसी का पर्सनल होता है, तो लोकल नेटवर्क के अंदर राउटर आता है। राउटर पता ही होगा जितने भी लोग हैं, अब तो ज़माना वैसे राउटर का भी रहा नहीं, लोग हॉटस्पॉट देखते हैं, तो ऐसे ही हॉटस्पॉट का काम करता था राउटर। 117 का सी क्वेश्चन सही हो गया। 118 को देखिए, किस वर्ष रेल की पटरियों का विस्तार मुरादाबाद के रामनगर तक किया गया? तो आपको पता ही है 1900 में देहरादून तक रेल आई थी, लेकिन उसे रामनगर तक पहुंचाया था 1907 में। उन्नीस सौ अठारह चौरानवे, उन्नीस सौ छः, उन्नीस सौ एक नहीं है, उन्नीस सौ चौरानवे। और एक सौ अठारह का जो है ए जो है इसका सही आंसर होना चाहिए। 118 का ए सही आंसर है इसका, ठीक है। 119 को देखिए, 10 विद्यार्थियों का समूह में हाथ मिलाता है, नहीं नहीं, ये भी इसके रीजनिंग क्वेश्चन है। आगे चलिए 120 पे चलिए। दुग्ध ताल कहाँ स्थित है? और बहुत बार मैंने बताया आपको, दुग्ध ताल जो है वो आपके कहाँ है? चंपावत जिले, चमोली जिले, पिथौरागढ़ जिले या उत्तरकाशी जिले? तो दुग्ध ताल जो है आपके चमोली जिले में है, घोना ताल, दुग्ध ताल, ठीक है। और देवताल कहाँ है? देवताल आपका उत्तरकाशी में है, याद करना है आपको। निम्न में से भारत में किस राज्य के कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो देखिए अगर आप सब लोग कर्क रेखा नहीं गुजरती है किससे? राजस्थान, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और त्रिपुरा। तो अगर आप लोग को पता होगा कर्क रेखा जो है किस रेखा से नहीं गुजरती, तो इनमें से जो है उड़ीसा इसका आ, सही आंसर होगा। उड़ीसा से नहीं गुजरती, राजस्थान से गुजरती है, ठीक है। और छतरी रा ये मैंने कर रखा था याद, लेकिन आप इसे कैसे भी याद कर सकते हैं। 121 का सी जो है इसका आ, सही आंसर होगा। और मिजोरम से भी गुजरती है, मिजोरम, त्रिपुरा, गुजरात, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, इन राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है। उड़ीसा से कर्क रेखा नहीं गुजरती। आगे चलते हैं, कुली बेगार बर्दियास के अंतर्गत ग्रामीणों को कौन सा कार्य करना पड़ता था? तो देखिए बर्दियास में कुली बेगार में तो उन्हें उनको उठाना था, ठीक है। जो लोग आते थे, अंग्रेजी जितने भी लोग आते उनका सामान उठाने काम, उन्हें उठाने का काम, इधर से उधर डोला पाल की व्यवस्थाएं थी। लेकिन कुल्लू बेगार बर्दियास में क्या होता था कि इन्हें क्या करना पड़ता था, राशन भी निःशुल्क देना पड़ता था। तो ये 122वें का डी जो है इसका सही आंसर है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुई थी? देखिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ, तो इसकी स्थापना जो है ये आपका हुई थी 1945 में हुई थी, ठीक है। आईएमएफ की स्थापना याद रखना है, इससे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि उस समय क्या हो गया था, वर्ल्ड वॉर चल रहा था और काफ़ी ज़्यादा वित्तीय अनियमितता देखी गई थी, तो तब शुरुआत की गई थी आईएमएफ की, ठीक है। 124वां क्वेश्चन को देख लीजिएगा। अपने सिक्कों पर अल सुल्तान जिल्ली अल्लाह, जिल्ली अल्लाह किसने अंकित करवाया था? जिल्ली अल्लाह अल सुल्तान किसने अंकित कराया था? बलबन ने, मोहम्मद तुगलक ने, बहलोल लोदी ने या फिरोज तुगलक ने? तो 124वें का जो क्वेश्चन हो, आंसर हो जाएगा आपका बी, ये मोहम्मद बिन तुगलक ही थे जो ऐसे सिक्के इन्होंने चलाए थे, जिल्ली सुल्तान अली उल्लाह, ठीक है।
सॉरी अल सुल्तान जिलीउल्लाह, जिली अल्लाह। बधानी बोली प्रचलित है। बधानी जो बोली है रुद्रप्रयाग के क्षेत्र में नहीं आती है, पौड़ी में भी नहीं होता है। हालांकि बद जो बधानी क्षेत्र है वो रुद्रप्रयाग से भी सटा हुआ है, चमोली से सटा है। पौड़ी तो इसे हटा दीजिएगा, बिनसर भी हटा दीजिएगा, कहाँ अब बिनसर चले गए अल्मोड़ा में, तो रुद्रप्रयाग और पिंडर बचा है। तो ऐसे ये बधानी बोली जो है आपके पिंडर क्षेत्र में बोली जाती है, बधानी बोली। एक सौ पच्चीसवें का ए इसका सही आंसर हो जाएगा। एक सौ छब्बीस पे चलते हैं कि अल्मोड़ा के समीप स्थित बूटधारी सूर्य मंदिर का निर्माण करवाया था। बसंत देव, कटारमल देव, अशांति देव, जयसिंह देव। तो आपको सबको पता है कि अल्मोड़ा में सिर्फ एक ही मंदिर है सूर्यदेव का, वो किसने करवाया था? कटारमल देव ने। आगे चलिए, इसके इनके बारे में, कटारमल सूर्य मंदिर के बारे में हमने बहुत अच्छी पोस्ट लिखी है अपनी वेबसाइट के अंदर, तो जाके कृपया उसे पढ़ लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ज़्यादा पढ़ोगे तब तो आपके दिमाग में कुछ ठहरेगा। एक सौ सत्ताईस पे चलेंगे। एक स्लाइड प्रस्तुति के दौरान एक हाइपरलिंक के बाद दूसरे हाइपरलिंक के चयन के लिए आप क्या दबाएंगे? तो हाइपरलिंक से दूसरे हाइपरलिंक में जाने के लिए देखिए हम जो शॉर्टकट की दबाते हैं, क्या दबाते हैं? टैब। सीधे सीधे कंप्यूटर की शॉर्टकट की तो आपको किस सबको पता होगी, ठीक है। टैब। कंट्रोल प्लस की किसके लिए दबाया जाता है? जब हमको किसी के अंदर जो है लिंक डालने पड़ते हैं, ठीक है। एक सौ अट्ठाईस में देखें, निम्न में से उत्तर प्रदेश किस जिले में नैनीताल जिले की सीमाएं नहीं लगती हैं? तो नैनीताल जिले की सीमाएं किस उत्तर प्रदेश की सीमा से नहीं लगती हैं? मुरादाबाद, बरेली, बिजनौर या रामपुर। तो एक सौ अट्ठाईसवें का जो सही आंसर है आपका है बिजनौर। बिजनौर से नहीं लगती है आपके नैनीताल जिले की सीमाएं, ठीक है। एक सौ उनतीस को देखिए, नेटिव मैरिज एक्ट, मैंने अभी कथा बताया था आपको हिंदू मैरिज एक्ट और आ, अभी हमने कहा था सिविल कोड, ठीक है, यूनिफॉर्म सिविल कोड कहा था, आ, जो चौवालीसवें जो हमने कहा था संविधान संशोधन, सिविल मैरिज कोड कहा था हमने, कुछ अभी जिक्र किया है। तो उसके बारे में देखिए नेटिव मैरिज एक्ट है, नेटिव मैरिज एक्ट आया था आपके एक सौ उनतीसवें का जो आंसर है वो है अठारह सौ पिचासी, अठारह सौ पिचहत्तर, अठारह सौ बहत्तर या अठारह सौ बयासी। तो इसका सही आंसर है अठारह सौ बहत्तर। नेटिव मैरिज एक्ट आपके अठारह सौ बहत्तर है। निम्न में शाह वंश के संवंशकों का सही क्रम क्या है? तो देखिए सबसे पहले देखिए महपति शाह जो है, पृथ्वीपति शाह इनका बेटा था महपति शाह का, ठीक है। फतेहपति शाह जो है पृथ्वीपति शाह के बाद आया था, ठीक है। और एक सौ तीसवीं का जो सही आंसर हो जाएगा आपका बी, यानी और ललित शाह फतेह शाह के बाद आया था, क्योंकि ललित शाह किसका पिता था? प्रद्युमन का पिता था शायद।
एक सौ इकतीस में देखिए, गढ़वाल क्षेत्र का तलवार ढाल के साथ किया जाने वाला युद्ध नृत्य क्या है? तो तलवार और ढाल के साथ गढ़वाल क्षेत्र का युद्ध है सैरो नृत्य। और जो आपके कुमाऊं में इसे क्या बोला जाता है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। सैरो नृत्य तो गढ़वाल में बोला जाता है, पौड़ी में भी देखने को मिलता है सैरो नृत्य, ये युद्ध का एक नृत्य होता है, ठीक है। छोलिया नृत्य मैंने ही बता दिया आपको। एक सौ बत्तीस पे चलते हैं। जहांगीर नामा के अनुसार गढ़वाल के किस शासक को जहांगीर ने हाथी घोड़े स्वरूप में दिए? तो एक ही राजा थे, महपति शाह नहीं थे, बलभद्र शाह। महपति शाह तो जहांगीर के समय नहीं थे, जहाँ महपति शाह के समय तो सॉरी पृथ्वीपति शाह के समय कौन थे? औरंगजेब थे। तो जयपति शाह के समय शहंशाह रहे होंगे। बलभद्र शाह भी नहीं थे, मान शाह नहीं थे, मान शाह तो बहुत अकबर के टाइम के थे। तो श्याम शाह थे जो जहांगीर के समय जिन्हें दिया था, ठीक है। आगे चलते हैं एक सौ तैंतीसवें पे अंडमान निकोबार को अलग करता है, तो ये बहुत बार पूछा गया है और बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन है। दस डिग्री जो चैनल है अंडमान और निकोबार को अलग करता है। एक सौ तैंतीसवें का जो ए है इसका सही आंसर होगा। उत्तराखंड राज्य लोक सेवा अधिकरण स्थित है, तो लोक सेवा अधिकरण नैनीताल में है, देहरादून में है, रुड़की में है और पौड़ी में है। उत्तराखंड लोक सेवा, तो उत्तराखंड लोक सेवा आपके चौंतीसवें का ए इसका सही आंसर हो जाएगा, नैनीताल, ठीक है। प्रथम चंद राजवंश का शासक जिसने दिल्ली के सुल्तान फिरोज शाह तुगलक से मुलाकात की थी, तो फिरोज शाह तुगलक से मुलाकात किसने की थी? भारती चंद ने नहीं की थी, लक्ष्मी चंद भी बहुत पहले था, ठीक है। उस समय तो भारती चंद ने ही तो मुक्ति दिलाई, उसके बाद तो अलग कुमाऊं राज बना था। रुद्रचंद और ज्ञानचंद है, तो देखिए इन दोनों में से जो ज्ञानचंद हैं, गरुड़ ज्ञानचंद, इन्होंने की थी मुलाकात फिरोज शाह तुगलक से। दागो और भूल जाओ की पद्धति आधारित ब्रह्मशास्त्र है, तो ब्रह्मोस को कहते हैं कि दागो और भूल जाओ, ये रशिया और आपके आ, इंडिया दोनों ने मिलकर बनाए मिसाइल, और इसको ज़मीन, जल और आसमान कहीं से भी फेंको, यहाँ तक कि इसके अंदर परमाणु बम की भी व्यवस्था है, ठीक है। एक सौ सैंतीस पे चलते हैं। बत्ती गुल मीटर चालू फिल्म के निर्देशक कौन है? तो बत्ती गुल और मीटर चालू अनुराग बसु तो नहीं है, गलत कर दो। शाहिद कपूर तो अभिनय किया इसमें, संजय लीला भंसाली तो ऐसी फिल्में ही नहीं बनाते, तो डी इसका सही आंसर है भाई। एलिमिनेशन मेथड ही देख लीजिए, तो एक सौ सैंतीस का डी पे चलो। एक सौ अड़तीस को देख लीजिए, देशांतर रेखाओं की संख्या क्या है? तो देशांतर रेखाएं क्या सी होती हैं? जो पड़ी हुई रेखाएं हैं, ठीक है। तो एक सौ अड़तीसवें का नब्बे, एक सौ अस्सी, तीन सौ साठ या दो सौ अस्सी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 360। ठीक है, कुमाऊं गढ़वाल में पहली जेल किस वर्ष स्थापित की गई थी? तो अभी हमने अल्मोड़ा जेल कहा था 1937 में, लेकिन कुमाऊं गढ़वाल की पहली जेल कब स्थापित हुई थी? 1812, 1816, 1835, 1850। तो ये दोनों तो हटा दीजिए। अब 1812 और 1816 पर चल लीजिए। 1812 में तो आई ही नहीं थी आपके जेल, यानी आपकी अंग्रेजी सेना। तो बचा आपका बी 1816। देखिए एलिमिनेशन मेथड्स लगाएंगे तो सब कुछ सही हो जाएगा। और 140वें का फिर आपका जो क्वेश्चन बन के आया है ये आपका आ, बना हुआ है आपके रीजनिंग का। ठीक है, तो कह रहा है कि छः छः छत्तीस, आठ छः छः दो छत्तीस। तो इसे आप हल कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही। तो ये सारे जो क्वेश्चन थे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आपको पता चल गया होगा तो आने वाले कनिष्ठ सहायक का जो पेपर है कैसे बनकर आएगा। ठीक है, अब अब ये जो पेपर है वो बनेगा आपके आ, जो ये पेपर बन के आएगा ये आपका ऑफलाइन ही होगा शायद। अगर जैसे ही पेपर बन के आएगा उसके भी आपको हल जो क्वेश्चन पेपर है वो आपको उपलब्ध कर दिए जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही। बने रहे हमारे चैनल के साथ और नई वीडियोस जितने भी हैं उनको भी अपडेट रहें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल नोटिफिकेशन दबा लीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन सीधे आपके तक पहुंचे और आप सब भी नौकरी रोज़गार जो है उत्तराखंड की जो इस बार बाहर आई है उसमें मिले आपको। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।